गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। एक बार फटाफट सेशन को लाइक कर दो ताकि मुझे पता लग जाए कि आवाज़ वगैरह सही आ रही है आप तक, और एक बार ऑल ओके लिख दो ताकि मुझे पता लग जाए कि हाँ भाई आवाज़ वगैरह सब ओके है, क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, आंधी तूफान आया हुआ है, लाइट भी नहीं आई हुई है, तो मैंने थोड़ी लाइटिंग स्टूडियो में कम की हुई है ताकि इन्वर्टर का बैकअप ज़्यादा से ज़्यादा क्लास, लंबी क्लास चल पाए हमारी। ठीक है, अभिजीत रहे बोल रहे हैं बढ़िया सर, आप कैसे हो? मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। थोड़ा सा समय में बदलाव करना पड़ा क्योंकि मैं थोड़ा बाहर गया हुआ था और आते आते थोड़ी लेट हो गई। उसकी इन्फॉर्मेशन भी मैंने आप सभी तक पहुंचा दी थी। जब पहुंचा तो इतना ज़्यादा मौसम ख़राब था, इतना ज़्यादा मौसम ख़राब था जिसकी कोई हद नहीं। अभी भी वैसा ही कुछ हो रहा है, बहुत तेज़ आंधी तूफान चल रहा है, तो कभी भी इंटरनेट, लाइट, किसी चीज़ का कोई भरोसा नहीं है। फिर भी हम कोशिश करेंगे मैक्सिमम लंबी से लंबी हमारी क्लास, तीन घंटे की क्लास कोशिश करेंगे कंप्लीट हो जाए। ठीक है, लेकिन थोड़ा सा मौसम ख़राब है इसलिए थोड़ी लाइटिंग वगैरह वैसे ठीक ही दिख रहा होगा, पर मैंने कम कर रखा है। थोड़ी सी फ़ैन की आवाज़ आएगा क्योंकि ऐसी नहीं चल रहा, क्योंकि लाइट नहीं है। पावर बैकअप सिर्फ स्टूडियो का है, लाइट का, फ़ैन का, इन सब चीज़ों का। ठीक है, ओके। हाँ, छः सात घंटे की ट्रेवल करके आया हूँ मैं, और आते ही मैंने सोचा क्लास लेते हैं पहले आपकी। ओके, तो कुछ लोग पीडीएफ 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 में जहाँ भी देखता हूँ पूरी दुनिया में पीडीएफ की ही चर्चा हो रही है, इसके क्लास नोट्स और ये सब की। तो पीडीएफ लगातार अपडेट्स हो रहे हैं Bankers Point 2.0 ऐप के ऊपर। जिनको पीडीएफ मिल रहे हैं वो एक बार एम कमेंट करना कि हाँ सर मिल रहे हैं हमें पीडीएफ, जिनको नहीं मिल रहे हैं वो एन कमेंट करना। हाँ जी, कहाँ रहते हो? मैं झुंझुनू रहता हूँ, मैं झुंझुनू सिटी से क्लास कर रहा हूँ, राजस्थान का एक छोटा सा ज़िला है। क्लास शुरू करो। हाँ जी, क्लास शुरू करने ही वाले हैं। ठीक है, तो सबको पीडीएफ्स मिल रही हैं, मोस्टली लोग पीडीएफ देखो एम कमेंट्स आ रहे हैं, प्राचिका, कुमारी, हिमांशी, सबको मिल रहे हैं। तो Bankers Point 2.0 ऐप के ऊपर जाओ, वहाँ पे इंपॉर्टेंट पीडीएफ वाले सेक्शन में जाओ, उसके अंदर जाके Vardaan2.0 बैच लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, दूसरा एक कन्फ्यूज़न सब लोगों को थोड़ा सा ये हो गया है कि ये टाइमिंग हमेशा रहेगा क्या? तो हमेशा ये टाइमिंग बिल्कुल भी नहीं रहेगा। टाइमिंग ये वाला सिर्फ आज के लिए है। ठीक है, टाइमिंग ये वाला सिर्फ आज के लिए है। नेक्स्ट क्लासेस हमारी वही पाँच बजे से होंगी। कभी कभार अगर किसी इमरजेंसी कंडीशन में होगा तो मैं इन्फॉर्म कर दिया करूँगा आप लोगों का। ठीक है, चलो, तो आज का जो हमारा टॉपिक है Reverse Syllogism है। तो Reverse Syllogism में मैं देखो इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं। Reverse Syllogism में होता क्या है, हम लोगों को कंक्लूजन दे दिया गया जाता है और उसके बाद में हमें इधर स्टेटमेंट्स में से पता करना होता है कि कौन-कौन से स्टेटमेंट सही हैं। ठीक है, इनमें से कौन से स्टेटमेंट का कंक्लूजन हो सकता है। तो प्रॉब्लम इसमें ये आती है कि भाई पाँच हैं तो पाँच के वेन डायग्राम बनाएँगे क्या? क्योंकि इनके वेन डायग्राम पाँचों के बनाने के बाद तो आपको पता है कंक्लूजन चेक कर लोगे आप सही है या गलत है। अगर इन पाँचों के वेन डायग्राम अगर मैं बना लूँ, लेकिन क्या आपके पास इतना समय होता है? मेंस में थोड़ा समय हो सकता है हो आपके पास, लेकिन इतना भी नहीं होता कि हम लोग पाँच वेन डायग्राम्स बनाएँ, ठीक है। तो मेन मुद्दा इस क्लास का ये रहेगा कि हमें कम से कम वेन डायग्राम बनाने पड़े। तो मैं आपको कुछ सीधी ट्रिक्स बताऊँगा जिससे ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएँगे आप लोगों के। तो वही आज की क्लास में हम लोगों को सीखना है। दूसरा मैं कोशिश करूँगा अगर सारी चीज़ें लाइट वगैरह आ गई बीच में और पावर बैकअप रहा तीन घंटे तक, तो ये Reverse syllogism जैसे ही दो घंटे के आसपास में ख़त्म हो जाएगा, तो लास्ट का एक घंटा जो बचेगा ना अपना, उसमें जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बच गई थी ना अपनी syllogism कराते टाइम पे, ये क्वेश्चंस देखो, ये वाले जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अपनी बच गई थी, कॉन्सेप्ट पढ़ा था लास्ट क्लास में syllogism का, वो सारा मैं यहाँ पे आप लोगों को पढ़ा दूँगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें कवर अप करने की कोशिश करेंगे हम लोग, ठीक है। तो Reverse syllogism पढ़ा रहा हूँ, मेंस में आएगा, प्री में नहीं आएगा तो चिंता नहीं करनी है, थोड़ा सा अगर समय लगे तो भी, ठीक है। दिख नहीं रहा कुछ, फालतू बात नहीं करनी। देखो किसको नहीं दिख रहा, सब कुछ तो दिख रहा है, मुझे साफ दिख रहा है एकदम से। वीडियो नॉट क्लियर, किसने कहा वीडियो क्लियर नहीं है? एक बार एक बार दोबारा कमेंट करके बताओ, वीडियो वगैरह क्लियर दिख रहा है ना सबको? इज इट एवरीथिंग ओके? सब कुछ ठीक है, दिख रहा है ना? हाँ, ऐसा तो नहीं हो सकता कि दिखे नहीं, कुछ प्रॉब्लम होगी तो मुझे ही पता लग जाएगा। चलो तो हम लोग फटाफट आते हैं, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट के ऊपर बात करूँगा। basic concept जो अपना था वो सबने आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। basic concept आप सब लोगों ने पढ़ लिया होगा। अब देखो basic concept जिसको आता है उसको Reverse syllogism में ऑप्शन एलिमिनेट कैसे करते हैं वो मैं बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल एक चीज बताओ, ए और बी है, इनमें मान लो पॉजिटिव रिलेशन है, इनमें मान लो पॉजिटिव रिलेशन है, और आपको स्टेटमेंट में ये कंक्लूजन में दिया हुआ है, और आपको स्टेटमेंट में डायरेक्ट बोल दिया गया ए और बी के बीच में नेगेटिव रिलेशन बोल दिया गया, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं है। तो पहली चीज हम ये करेंगे कि जो भी कंक्लूजन में पॉजिटिव रिलेशन है उनको पता करेंगे किस किस के बीच में पॉजिटिव और नेगेटिव रिलेशन है, उसके आधार पे फिर हम स्टेटमेंट्स को देखेंगे और फिर ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे। तो पहला तो ऐसे एलिमिनेट करेंगे, फर्स्ट स्टेप। सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, जैसे मान लो आपके तीन कंक्लूजन हैं, एक में दे दिया सम ए आर बी, एक में दे दिया ऑल बी आर सी, इस तरीके से दे दिया। तो क्या इनके जो स्टेटमेंट्स होंगे, इनके जो स्टेटमेंट्स होंगे उनमें ये तीनों एलिमेंट आने चाहिए कि नहीं आने चाहिए? ए भी आना चाहिए, बी भी आना चाहिए, सी भी आना चाहिए, आने चाहिए कि नहीं आने चाहिए? तो कई बार ऐसे स्टेटमेंट होते हैं कि उनमें ए बी सी तीनों आते ही नहीं है, तीनों नहीं आएँगे स्टेटमेंट में तो उनका कंक्लूजन कैसे बन जाएगा? तो सबसे पहले ये भी देखना है कि सारे के सारे एलिमेंट आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ठीक है। दू-, तीसरी एक चीज और, मान लो एक डायग्राम बना आप लोगों का इस तरीके से, ये मान लेते हैं ए, ये मान लेते हैं बी, ये मान लेते हैं सी, ऐसे एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। ये आपका डी है और ये आपका ई है, ठीक है। आप एक बात बताओ, अगर मैं एक चीज बोलूं कि इसके कंक्लूजन में अगर पॉजिटिव रिलेशंस निकालने हैं तो वो ए बी सी के बीच में आ सकते हैं, डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशन। बताओ, ए बी सी के बीच में पॉजिटिव रिलेशन आ सकते हैं। तो अगर तीनों के बीच में कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट्स दिए होंगे तभी तो आप पॉजिटिव निकालोगे कुछ ना कुछ कंक्लूजन उसमें, बताओ, तभी निकालो। क्वेश्चन के माध्यम से और अच्छे से समझा दूँगा। तो अगर किन्हीं तीन चीजों में आपस में पॉजिटिव रिलेशन है तो उनसे एक पॉजिटिव कंक्लूजन निकलता है। तीन स्टेप में काम करेंगे, मैं क्वेश्चन के माध्यम से समझाने का प्रयास करूँगा और भी अच्छे से समझ में आएगा। ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सा हो सकता है रिवर्स से थोड़ा सा मुश्किल लगे, लेकिन ध्यान से देखोगे तो सब कुछ चीजें आ जाएँगी। जैसे सबसे पहले आपके सामने ये क्वेश्चन दिया हो, ठीक है, ये इसमें पॉसिबिलिटी दे दी, नॉर्मल देखते हैं सबसे पहले नॉर्मल क्वेश्चन। हाँ, ये वाले क्वेश्चन से समझते हैं basic concept. जैसे इस क्वेश्चन में दिया गया है, ऑप्शंस में नीचे कर देता हूँ एक बार। इस क्वेश्चन में यहाँ पे दिया गया सम पेन्स आर पेपर, कुछ पेन क्या है पेपर है, सम बॉक्सेस आर पेपर, कुछ बॉक्स पेपर है। हर बार ऐसा नहीं होगा कि सारे ऑप्शंस एलिमिनेट हो जाएँगे, कभी-कभी ऐसा भी होगा कि हमें सारे डायग्राम्स भी बनाने पड़ेंगे, कोई बाय the way किसी क्वेश्चन के अंदर, तो वैसा भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर केस में हम लोग ऑप्शन एलिमिनेट करने की कोशिश करेंगे। ध्यान से समझेंगे। सम पेन्स आर पेपर, तो आप एक बात बताओ, क्या पेन और पेपर में डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशन दिया है मुझे? दिया है ना भाई कंक्लूजन के अंदर पेन और पेपर में। तो ऐसे दिखाना है पेन और पेपर, बीच में लाइन का मतलब यह है कि पेन और पेपर में पॉजिटिव रिलेशन है। तो आप जब पॉजिटिव रिलेशन हो तो ऊपर ऐसे पॉजिटिव लिख दिया, ठीक है ना, पेन और पेपर में आपका पॉजिटिव रिलेशन है। उसके बाद में बोला गया सम बॉक्सेज आर पेपर, तो उसके बाद में इस पेपर का बॉक्स के साथ में पॉजिटिव रिलेशन है। तो ऐसे ही बनाना है बस आपको पॉजिटिव, बस इतना सा ही बनाना है एग्जाम के अंदर, बाद में देखेंगे वेन डायग्राम बनाना पड़ेगा नहीं बनाना। अब ध्यान से समझना स्टेप बाय स्टेप कि मैं आगे क्या बोल रहा हूँ।
क्वेश्चन ने बोला सबसे पहले नेगेटिव वाले स्टेटमेंट देखो। अगर मान लो पेन और पेपर में डायरेक्ट ही कोई नेगेटिव रिलेशन आ गया तो वो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? क्या पेपर और बॉक्स में डायरेक्ट ही कोई नेगेटिव रिलेशन आ गया तो वो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। तो देखते हैं सबसे पहले नेगेटिव। इसने बोला नो बॉक्स इज बुक, तो डायरेक्ट नहीं है। फिर इसने बोल दिया no paper is box, sorry. तो आप मुझे बताओ, नेगेटिव वाले देखने सबसे पहले, आप मुझे बताओ क्या ये पॉसिबल है? पेपर और बॉक्स में मेरे डायग्राम के हिसाब से तो पॉजिटिव रिलेशन था, लेकिन यहाँ मैंने देखा कि सर पेपर और बॉक्स में डायरेक्ट नेगेटिव दे दिया गया है, तो देखते ही ये वाला ऑप्शन एलिमिनेट हो। ऐसे ही एलिमिनेट करना है हम लोगों को, ताकि हमारे वेन डायग्राम कम से कम होते चले जाए। आगे फिर मैंने देखा, आगे फिर मैंने नेगेटिव रिलेशंस देखे, यहाँ पे बॉक्स बुक में ही है तो वो डायरेक्ट कुछ है नहीं वैसा कुछ मेरे पास में। इसमें देखा तो इसमें भी बॉक्स बुक है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट देखा, न, इसमें नेगेटिव रिलेशंस किसमें है, बॉक्स और बुक में ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है। All erasers are pen, box is book, ठीक है। तो एक स्टेटमेंट मेरा डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन दिया गया था, उस वजह से मेरा कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, इन तीन चीजों में पॉजिटिव रिलेशन है ना, तो ये तीनों एलिमेंट हर क्वेश्चन में होने चाहिए। तो देखते हैं, इसमें देखो पेन आ गया, बॉक्स भी आ गया, ठीक है। क्या पेपर आया? सिर्फ पॉजिटिव रिलेशन देखने, नेगेटिव वाले नहीं देखने। जब मैं बोलूं पॉजिटिव रिलेशन है यहाँ पे, तो तीनों एलिमेंट आए कि नहीं आए, ये किस किस में देखने, पॉजिटिव वाले में ही देखने हैं, तो ये नेगेटिव वाले भूल जाओ एक बार, ठीक है। तो इसमें तो देखना ही नहीं था, मैंने एग्जाम्पल के तौर पे बताया, तो कैंसिल आउट पहले ही हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पे ये नेगेटिव वाला रिलेशन मैंने यहाँ से हटा दिया। फिर मैंने देखा कि सर पेन आ गया, बॉक्स आ गया और पेपर आ गया, तीनों पॉजिटिव आ गए, चलो देखेंगे फिर। उसके बाद में मैंने देखा पॉजिटिव रिलेशंस में पेन आ गया, बॉक्स आ गया और यहाँ पर भी पेपर आ गया। उसके बाद में मैंने देखा पेन बॉक्स पेपर आ गया, ठीक है, पेन आ गया, बॉक्स आ गया, पेपर आ गया, तीनों चीजें आ गई। इसके अलावा हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। अब बताओ मुझे कितने वेन डायग्राम बनाने पड़ेंगे, एटलीस्ट एक तो कम हुआ। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि और भी एलिमिनेट हो जाता, कि अगर मान लो तीनों एलिमेंट नहीं आते पॉजिटिव पॉजिटिव में तो और भी एलिमिनेट हो जाता, ठीक है। तो इतना सबको समझ में आ गया होगा कि भी एक ऑप्शन हमने यहाँ पे एलिमिनेट कर, तो हमें ऐसा कोई तरीका नहीं है कि ज्यादा से ज्यादा सारे ऑप्शन एलिमिनेट कर देंगे, फिर वो दिमाग के अंदर सोचो सोचो उसमें गलतियाँ करोगे तुम लोग, उसमें गलतियाँ करोगे। तो यहाँ पे बताओ आपको कितने वेन डायग्राम बनाने पड़ेंगे, बताओ कितने वेन डायग्राम बनाने पड़ेंगे?
बोलो भाई कितने वेन डायग्राम बनाने पड़ेंगे ऑप्शंस के हिसाब से? देखो नन ऑफ दीज को इसमें कंसिडर मत किया करो एक बार ऐसे क्वेश्चंस में, टाइम बचाने के लिए। सर सारे नहीं बनाने पड़ेंगे पांचों के, चारों के चारों, मुझे चार बच गए ना नीचे, ज्यादा से ज्यादा अगर मुझे बनाने पड़ेंगे तीन बनाने पड़ेंगे, कोई भी तीन बना लूंगा उससे पता लग जाएगा। लेकिन यहाँ देखो पहला तो बिल्कुल ही नहीं होगा, ये मुझे पता है, तो ऑप्शन ये वाला एलिमिनेट हो गया, ये वाला एलिमिनेट हो गया, तो एक ही वेन डायग्राम बनाना पड़ेगा। इसने बोला दूसरा और दूसरा, दूसरा तो होगा ही होगा, तो दूसरे को चेक करने की जरूरत नहीं है, तो तीसरे और चौथे में से एक हो जाएगा कोई भी, तीसरा और चौथे में से कोई भी एक चेक कर लो। तो मैं तीसरा चेक कर लेता हूं। देखो तीसरे में क्वेश्चन ने बोला सम इरेजर्स आर पेन, कुछ इरेजर क्या है, पेन है। ऑल पेन्स आर बॉक्सेस, सारे के सारे पेन क्या है, बॉक्स है, ठीक है। नो बॉक्स इज बुक, कोई भी बॉक्स बुक नहीं है, ठीक है। नो पेपर इज बॉक्स, कोई भी पेपर भी बॉक्स नहीं है। सॉरी मैंने तीसरा बनाना था ना, मैंने गलत बना दिया। सम इरेजर्स आर पेन, ठीक है। All pens are boxes, no box is book, यहां तक ठीक है। उसके बाद में some papers are book, sorry पहला बना some papers are book, paper ये बना लिया। इसके आधार पे आप कंक्लूजन्स देखो भाई क्या है। सम पेन्स आर पेपर, क्या पेन और पेपर में कुछ कॉमन है? नहीं है सर जी, पेन और पेपर के अंदर कुछ भी मुझे कॉमन दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है भाई, खत्म कहानी, है ना। तो यहाँ पे पेन और पेपर ही नहीं होगा तो दूसरा भी नहीं हो, ए, तीसरा भी नहीं होगा, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा आप लोगों का? ऑप्शन सही हो जाएगा ये वाला, ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा सेकंड एंड फोर्थ। कैसे किया मैंने, ध्यान से समझो। मेरी जो ट्रिक थी उसमें मैं देखता हूँ कि डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन तो नहीं है, पहला ये देखता हूँ। दूसरा देखता हूँ कि सारे एलिमेंट्स आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं पॉजिटिव स्टेटमेंट्स में, वो मैंने देख लिया। वो देखने के बाद में, वो देखने के बाद में मैंने ऑप्शंस देखे, ऑप्शंस में दो के अंदर वन था तो वो ऑप्शन तो वैसे ही कैंसिल आउट हो गया। दो ऑप्शन बचे जिसमें दो तो कॉमन ही था, तो दूसरा मैंने वैसे ही चेक नहीं किया, ठीक है। तीन और चार में से चेक कर लिया मैंने, तीसरे में मेरा सही नहीं हुआ तो चौथे में हो ही जाएगा, फिर चौथा चेक करने की आपको जरूरत नहीं। तो तीसरा, दूसरा और चौथा, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका आंसर, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका आंसर हो गया, सॉरी, ठीक है। उम्मीद करता हूं सही है, समझ आ गया सबको। बताओ।
हाँ, अब यहाँ पे देखो ज्यादातर केस में ये हो, हो जाता है अपना, लेकिन हमें रिस्क नहीं लेनी है, ठीक है। हमें रिस्क इसलिए नहीं लेनी कि अपना नन ऑफ दीज हो जाए, तो ये वाला भी कट गया अपना। तो एक काम और करो आप, सेकंड नंबर और चेक कर लो, ठीक है। सेकंड नंबर अगर आ, आ गया तो ठीक है, वरना तो सीधा ही नन ऑफ दीज हो जाएगा। तो सेकंड नंबर और चेक कर लेता हूँ, ठीक है। तो सेकंड नंबर चेक करते हैं भाई। सेकंड नंबर में क्वेश्चन ने बोला ऑल इरेजर्स आर पेन, सारे के सारे इरेजर पेन है, ऑल इरेजर्स आर पेन। फिर बोला ऑल पेन्स आर बॉक्सेस, सारे के सारे पेन क्या है, बॉक्स है, ऑल पेन्स आर बॉक्सेस, ठीक है। सेकंड नंबर चेक कर रहा हूँ। उसके बाद बोला no box is book, no box is book, कोई भी बॉक्स क्या नहीं है, बुक नहीं है, ये लो। उसके बाद में क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अरे sorry, no box is book, some papers are book, second number check करें ना, no box is book, all papers are pen, all papers are pen, ठीक है। एक सेकंड रुकना भाई, ये क्या हुआ, हाँ, ऑल पेपर्स आर पेन, सारे के सारे पेपर क्या है, पेन, तो पेन के अंदर बना दो सारे पेपर को। अब देख लो, सम पेन्स आर पेपर, क्या पेन और पेपर में कुछ कॉमन है? बिल्कुल सर, पूरा का पूरा पेपर ही कॉमन है पेन के अंदर, तो ये तो वैसे ठीक हो गया। सम बॉक्सेज आर पेपर, क्या बॉक्स और पेपर में कुछ कॉमन है? सर पूरा का पूरा बॉक्स पेपर ही तो कॉमन है बॉक्स के अंदर, तो ये ठीक हो गया भाई। समझ गए बात को? तो आपका यहाँ पे सेकंड वाला सही है, तो ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चाहो तो फिर फोर्थ भी चेक कर लो, ऐसे अगर एकदम से ही कंफर्म होना है तो। प्लेलिस्ट बना दूंगा मैं। बताओ कितने लोगों को समझ में आया? ऑप्शंस के साथ खेलना है, अभी नहीं समझ में आया नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। देखो उसमें उससे समझाने का प्रयास करूंगा। देखो ये रहा, ठीक है। क्वेश्चन ने बोला सम कार्स आर वैन, तो कार और वैन में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। Bus, some buses are cycle, bus और साइकिल में भी पॉजिटिव रिलेशन है। तो इधर आ गया ये बस और साइकिल, ये अलग अलग है भाई, इसमें पॉजिटिव रिलेशन। अब आपको ऑप्शंस के अंदर जाना है, ऑप्शंस में आपको चेक करना है कहीं डायरेक्ट नेगेटिव तो नहीं दे रखा कुछ, ठीक है। तो पहले में तो डायरेक्ट नेगेटिव कुछ नहीं है, दूसरे में नहीं है, ठीक है। तीसरे में देखिएगा, तीसरे में दिया गया नो वेन इज कार, तो वेन और कार में मेरा यहाँ पे डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशन है, यहाँ पे डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन यहाँ पे बोला गया है, तो सीधा सीधा ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाएगा।
सीधा सीधा क्या हो जाएगा, ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन है वैन और कार के अंदर। मेरे क्वेश्चन के हिसाब से मेरा क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। तो सबसे पहले नेगेटिव से काट दिया। चौथे ऑप्शन में भी देखो नो वैन इज कार, तो ये भी कट गया सीधा सीधा, क्योंकि वैन और कार में डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन दिया गया है। पांचवें में क्या है, पांचवें में भी देखो नो वैन इज कार दिया गया है। तीन ऑप्शन फटाफट कट गए। अब आप लोग मुझे कमेंट करके सारे बताओ, दो ही स्टेटमेंट बचे मेरे पास, तो कितने डायग्राम बनाऊंगा, ज्यादा से ज्यादा एक बना लूंगा, या तो एक हो जाएगा नहीं तो दूसरा होगा फिर, ठीक है, या फिर भाई नन ऑफ दीज होगा ऑप्शन में, तो हो सकता है कि दोनों बनाने पड़ जाए, मैक्सिमम दो ही बनाने पड़ेंगे आप लोगों को, ठीक है। तो अब यहाँ देखो, ध्यान से समझेंगे सब लोग। एक चीज ये भी देखनी है, क्या तीनों एलिमेंट आ रहे हैं, कार वैन और बस साइकिल, चारों के चारों, कार वैन बस और साइकिल चारों आने चाहिए, ठीक है। बस आ गया, साइकिल आ गया, कार आ गया और वैन आ गया, ठीक है, सब आ गए इसमें भी, साइकिल आ गया, वैन आ गया, ठीक है, और बस भी आ गया और कार, कार भी आ गया, सारे एलिमेंट आ गए। तो अब इन दोनों में से बना लीजिएगा, कमेंट करके उत्तर बताओ भाई क्या आएगा। ऑप्शंस में चले जाओ, क्या आपका ऑप्शन से ही हो जाए, ठीक है। यहाँ पे सारे ऑप्शंस में कुछ ना कुछ दिया गया है, तो आपका जो ऑप्शन ही आ गया, देखो सेकंड ऑप्शन कट गया क्योंकि इसमें सेकंड थर्ड भी आ गया तो ये कट गया, ओनली थर्ड भी कट गया, फोर और फाइव भी कट गया, ये ओनली फाइव भी कट गया, ऑप्शन ही एक बचा, ऑप्शन ए, बिना वेन डायग्राम के ही हो गया क्वेश्चन। बताओ मजा आया कि नहीं आया? अरे बिना वेन डायग्राम के हो गया कि नहीं हुआ? वेन डायग्राम बनाना ही नहीं पड़ा, अगर ऑप्शंस कुछ और होते तो बना लेते वेन डायग्राम, ठीक है भाई। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा, ठीक है। थोड़ी सी एनर्जी डाउन है आज मेरी और दिनों के कंपैरिजन में, तो उसको वैसे नहीं करना है, कॉन्सेप्ट पे आप लोग थोड़ा सा सहयोग कर दो, मेरी एनर्जी डाउन है तो, ठीक है, फटाफट ओके। तो बिना कुछ किए ही हो गया। तो मान लो पांच Reverse Syllogism हुए, उसमें से दो ऐसे हो गए तो क्या बुराई है उसमें, बाकी तीन में थोड़ा मेहनत कर लेंगे हम लोग, दो में टाइम बचा लिया, बाकी में थोड़ा मेहनत कर लेंगे। आगे क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं भाई, पॉसिबिलिटी वाले छोड़ते हैं एक बार, सिर्फ नॉर्मल उस पर चलते हैं। हाँ इस पे आ जाओ। इस क्वेश्चन में देखो क्या बोला गया, सम प्लांट्स आर लीव्स, तो प्लांट और लीव में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है। At least some trees are roots, तो ट्री और रूट्स में भी क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है। अब आ जाओ कि डायरेक्ट नेगेटिव वाले देखो सबसे पहले, तो कहीं डायरेक्ट नेगेटिव है सर, सब किसी में डायरेक्ट नेगेटिव नहीं दिख रहा, दो में दिख रहा है डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन, लीव और प्लांट में देखो, no leave is plant, no leave is plant. मेरे स्टेटमेंट में नेगेटिव रिलेशन है और यहां मुझे पॉजिटिव बोल रहा है, तो बताओ डायरेक्ट कैंसिल आउट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
बताओ भाई, डायरेक्ट कैंसिल आउट हो गए दो ऑप्शन तो। उसके बाद में ऑप्शंस में चले जाओ, थर्ड और फोर्थ वाले सारे काट दो, ठीक है। तो ये भी कट गया, ये भी कट गया, ठीक है। फोर्थ वाला तो इसने वैसे ही नहीं, ठीक है। चलो अब बचा मेरे पास तीन ऑप्शन। तीन ऑप्शन में से देखो फर्स्ट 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 तीनों जगह पे आ रहा है, फर्स्ट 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 तीनों जगह पे आ रहा है, तो फर्स्ट तो होगा ही होगा, ठीक है। अब मुझे सेकंड और थर्ड में से देखना है कौन सा सही हो जाएगा, ठीक है। सेकंड और थर्ड में से देखना है कौन सा सही हो जाएगा। तो अब एक काम और बच गया मेरे पास में कि पॉजिटिव रिलेशन में चारों एलिमेंट तो आ रहे हैं क्या, देख लो, ठीक है। ट्री आ गया, देखो रूट्स आ गया, ट्री आ गया, लीव्स आ गया और प्लांट आ गया, सभी कुछ ही आ गया। प्लांट, ट्रीज, लीव्स, रूट्स सब आ गए इसमें भी, ठीक है। रूट्स और ट्री आ गए और प्लांट आ गया, लीव आ गया, सारे के सारे एलिमेंट आ गए। तो अब मुझे ऑप्शन के हिसाब से देखना पड़ेगा, सेकंड और थर्ड में से चेक करता हूँ, सेकंड और फिफ्थ में से चेक करता हूँ। चलो मैं फिफ्थ वाला चेक कर लेता हूँ सबसे पहले। फिफ्थ वाला चेक करना बहुत आसान है। सम रूट्स आर ट्रीज, ऐसे डायग्राम बनेगा, एक दो तीन, तीन सम है ना, तो बना देंगे तीन सम। सम रूट्स आर ट्री, कुछ रूट क्या है, ट्री है। फिर सम ट्रीज आर प्लांट्स, कुछ ट्री प्लांट है, ठीक है। Some plant are leaves, some plants are leaves. ये लो क्वेश्चन ने बोला सम प्लांट्स आर लीव्स, क्या प्लांट और लीव में कुछ कॉमन दिख रहा है? बिल्कुल सर ये रहा कॉमन दिख रहा है, ठीक है। तो ये वैसे ही सही हो गया। At least some trees are root, tree और रूट में कुछ कॉमन दिख रहा है, ये लो ये भी दिख रहा है, ठीक है। तो ये तो सही हो गया। तो पांचवे के हिसाब से दोनों सही हो गए, तो पांचवा तो आएगा ही आएगा, तो ऑप्शन नंबर ई करेक्ट हो गया आपका, ऑप्शन नंबर ई करेक्ट हो गया। इस तरीके से आप लोगों को करना है। दूसरी एक बात और मैं बताता हूँ, थोड़ा सा एग्जामिनर की सोच क्या होती है। एग्जामिनर सोचता है कि स्टूडेंट पहले ऑप्शन से चेक करता है, तो कभी भी पहले से मत किया करो, लास्ट वाले से स्टार्ट करो ऑप्शन एलिमिनेशन वाले में। इसीलिए मैंने पांचवा ऑप्शन सबसे पहले चेक किया, ठीक है। एग्जामिनर की सोच ये होती है आपके लिए कि स्टूडेंट लास्ट ऑप्शन से चेक करेगा, तो आप क्या करो, लास्ट ऑप्शन से मत करो, मतलब पहले ऑप्शन से मत करो, लास्ट से करो, उल्टा चलो आप लोग। तो मैंने ई चेक किया तो देखो यहीं पे काम हो गया मेरा, ठीक है जी। समझ में आई बात सबको? ठीक है। तो बताओ कम से कम डायग्राम में हमारे क्वेश्चन सॉल्व हो पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, पॉसिबिलिटी ये सब बाद में करेंगे, सबसे पहले नॉर्मल जो क्वेश्चंस हैं।
हम्म। ये क्वेश्चन तो रिपीट हो गया, देखो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे रिपीट। चलो एक अच्छी बात हो चुकी है कि लाइट आ गई है, ठीक है, तो अब मुझे गर्मी नहीं मरना पड़ेगा, वरना कैसे पसीना आ गया था। सब बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ना, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, टेंशन क्यों ले रहे हो। देखो क्वेश्चन ने बोला some foots are boots, possibility वाला करा तो रहा हूं, देखो पॉसिबिलिटी आ गया, फुट और बूट में पॉजिटिव रिलेशन है भाई, ठीक है। Some dances can be foot, ठीक है, कुछ डांस फुट हो सकते हैं, ठीक है। तो अब मैंने लिखा some dances is foot, foots, positive relation है लेकिन पॉसिबिलिटी में है तो नीचे पी लिख देना बस, ठीक है। पॉसिबिलिटी में है तो नीचे पी लिख देना बस, समझ गए। चलो थोड़ी सी लाइटिंग बढ़ा लेता हूँ मैं, लाइट तो आई गई है। हाँ दो मिनट रुको। हम्म चलो देखो एक स्टूडेंट और आगे, सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा, मैं तो इसका जवाब ही देता रह जाऊंगा। हाँ तो ऐसे लिख दिया। अब फटाफट देखो भाई, ध्यान से समझना, नेगेटिव रिलेशंस देखो। इसने बोला नो मूव इज स्टेप, तो मूव और स्टेप डायरेक्ट कोई नेगेटिव नहीं है। नो डांस इज फुट, ये देखो अब यहां पर अगर डायरेक्ट नो का रिलेशन है ना, अगर समनोट हो तब पॉसिबिलिटी वाले में नेगेटिव वाला ट्रिक मत लगाना। सम नोट हो तो, सम नोट हो तब पॉसिबिलिटी वाला ट्रिक बिल्कुल मत लगाना, ठीक है। सर लाइट से कुछ फर्क ही नहीं लगा, कोई बात नहीं, नहीं लगा, मुझे लग रहा है फर्क। ओके, तो पॉसिबिलिटी का सिर्फ इतना सा होगा कि नेगेटिव रिलेशन को यहाँ पे नो से ही जज करना है आप लोगों को, सम नोट से नहीं करना है, ठीक है। सम नोट अगर आ गया तो बना के ही देखना है। अब ध्यान से समझना कि इसने डांस और फुट में डायरेक्ट नो का रिलेशन दे दिया और यहाँ मेरा पॉजिटिव पॉसिबिलिटी है, वो डायरेक्ट नो आते ही ये ऑप्शन मैं एलिमिनेट कर दूंगा।
ठीक है, इसके बाद में आ जाओ, नो डांस इज फुट, फिर से आ गया ये, तो ये वाला भी कैंसिल आउट हो जाएगा। यहां देखो no boot is foot, foot और बूट में तो पॉजिटिव रिलेशन है, यहां डायरेक्ट नेगेटिव दे रखा है, तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, दो ऑप्शन बचे मेरे पास, फर्स्ट और fifth, second third fourth cancel हो गया, ये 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 कैंसिल हो गया, फर्स्ट और फिफ्थ बचे। तो कमेंट करके बताओ फर्स्ट चेक करूं कि फिफ्थ चेक करूं। अगर मान लो फर्स्ट फॉलो कर गया तो आपको फिर अगर आपने फिर ए और इसमें से कंफ्यूजन हो जाएगा, ई में से कौन सा होगा। तो आप ऐसा करो कि अगर फर्स्ट फर्स्ट दोनों जगह है तो फर्स्ट तो फॉलो कर ही जाएगा, तो आप पांचवा चेक कर लो, पांचवा अगर फॉलो कर गया तब तो ये ऑप्शन हो जाएगा, वरना इसी को लगा देंगे। तो पांचवे वाले का सिर्फ हम लोग क्या बनाएंगे, वेन डायग्राम बना लेंगे। तो बना लेते हैं भाई। इसने बोला ऑल डांसेज आर बूट्स, सारे के सारे डांसेज क्या हैं, बूट्स हैं। All dances are boots, some boots are foots, some boots are foots, some foots are moves, कुछ फुट्स क्या है, मूव्स है। नो मूव इज स्टेप, कोई भी मूव क्या नहीं है, स्टेप नहीं। अब हम लोग हमारे कंक्लूजन्स देख लेते हैं। पहला कंक्लूजन, सम फुट आर बूट, क्या फुट और बूट में कुछ कॉमन है? देखो ये दिख रहा है कॉमन है सर, कर रहा है फॉलो पहला वाला तो। उसके बाद देख लो some dances can be foot, कुछ डांस फुट हो सकते हैं क्या? कुछ डांस को उठाओ यहां से, बताओ ये हो सकता है क्या? कुछ डांस को उठाओ यहां से और फुट में ले जाओ, क्या कोई नेगेटिव रोकेगा मुझे? नहीं सर, कोई भी नेगेटिव नहीं रखेगा, तो ये फॉलो हो जाएगा। तो पांचवा भी फॉलो कर रहा है, तो कौन सा ऑप्शन आंसर होगा? ऑप्शन ई आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन ई आंसर होगा। तो देखो एग्जामिनर क्वेश्चन इस हिसाब से सेट कर रहा है, जो भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, कि आपको एक तो थोड़ा दिमाग लगा लोगे तो एक दो ऑप्शन ही चेक करने पड़ेंगे। ठीक है, समझ गए? अब आ जाओ अपने फर्स्ट क्वेश्चन से चलते हैं। मैंने थोड़ा basic concept समझाने के लिए थोड़े इजी क्वेश्चन लिए शुरुआत में। ठीक है, अब पहले क्वेश्चन से आ गए हैं हम लोग, जो हमारी क्लास का पहला क्वेश्चन ये था ना, हाँ, यहां से आ जाओ, ध्यान से समझिएगा क्या क्या लिखना है यहाँ पे। All lights being sound is a possibility, light और साउंड में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, लेकिन ऑल की पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, ऑल भी लिखना है साथ में पॉसिबिलिटी भी लिखना है। तो ये मेरा लाइट और साउंड का फंडा हो, ठीक है। All airs being sound is a possibility, फिर एयर और साउंड में भी सेम टू सेम वही रिलेशन हो गया, ऑल की पॉसिबिलिटी हो गई और ये भी पॉजिटिव हो गया।
सब समझ गए? अब ध्यान देना, जब अगर ऑल की पॉसिबिलिटी होगी ना, ऑल की पॉसिबिलिटी होगी, ठीक है, कि ये सारे के सारे ये होना चाहिए, तो इन दोनों में सम नोट भी काउंट होगा, फिर सम नोट भी नेगेटिव में काउंट होगा अगर ऑल की पॉसिबिलिटी होगी तो, ठीक है। वहाँ पे हमें सम नोट को पूरा नेगेटिव नहीं मानना था, जो इससे पीछे वाला केस मैंने बताया था। आपको ये छोटी छोटी चीजें नोट डाउन करनी पड़ेंगी, कुछ चीजें याद करनी पड़ेंगी इसके अंदर, ठीक है। तो ये मेरा हो गया। अब मैं सीधा सीधा चेक करता हूँ, मेरी जो भी स्टेप्स है उसके आधार पर चेक करता हूँ। पहला मैंने चेक किया कि नेगेटिव क्या क्या आ रहा है। No light is sound, light और साउंड में देखो पक्का पक्का नो का रिलेशन आ रहा है पूरा वाला, सीधा सीधा ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया, क्योंकि लाइट और साउंड में तो मेरा पॉजिटिव पॉसिबिलिटी का रिलेशन है। यहाँ तो यहाँ देखा no light is dust, light और डस्ट में है तो कोई मतलब नहीं है उसका। No light is sound, light और साउंड में देखो फिर से नेगेटिव रिलेशन आ रहा है पूरा का पूरा, इसलिए ऑप्शन थर्ड भी कैंसिल आउट हो जाएगा। उसके बाद में नो एयर इज साउंड, यहाँ पे नेगेटिव एयर और साउंड में देखो पूरा नेगेटिव रिलेशन आ गया, ये भी ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ भी नो एयर इज साउंड आ गया, तो ये भी कैंसिल आउट हो गया। सिर्फ और सिर्फ मेरे पास में ये वाला ऑप्शन बचा सेकंड, तो only conclusion, only statement second, समझ गए। इस तरीके से ऑप्शन एलिमिनेशन से हम लोगों को Reverse Syllogism को सॉल्व करना है, ठीक है। सर बीच में फिर ऐड आ रहे हैं, देखो मैं कहीं बाहर चला गया था तो ये बात मैं कर ही नहीं पाया टीम से, ठीक है। कल करूंगा मैं, पूछ के इसको बंद करवा दूँ, ठीक है। हाँ सर इस साल मेरी जॉब लगवा दो, अगले साल शादी करनी है। हाँ ठीक, बिल्कुल लगवा देंगे, मेहनत करो आप मेरे साथ, क्यों नहीं लगेगी जॉब, जॉब लग जाए आप सबकी, इसीलिए तो मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, है ना। इसी जुगाड़ में तो लगे हैं कि आप सबकी जॉब लग जाए। सबसे पहले बोला some grapes are fruit is a possibility, grapes और फ्रूट में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, लेकिन पॉसिबिलिटी है, ठीक है, ऑल वाली नहीं है, सम नोट वाली है, ठीक है, सम वाली है। Some apples are not mangoes, यहाँ नेगेटिव आ गया सम में, some apples are not mangoes, तो यहाँ पे देखो एप्पल और मैंगो में क्या है, नेगेटिव रिलेशन है, ठीक है। और कौन सा वाला है, सम का है, तो एस भी लिख देना बीच के अंदर ताकि आपको क्लियर है। अब आपको कंक्लूजन भूल जाओ, यही देखना है, सीधा सीधा देखना है। इस बार हम क्या करेंगे, पहले देखते हैं कि जी और एफ के अंदर पॉजिटिव का डायरेक्ट कोई नेगेटिव तो नहीं आ रहा, ठीक है। तो मैंने देखा नेगेटिव रिलेशन यहाँ देखे, ऑरेंज, मैंगो, ग्रेप, एप्पल, कुछ भी नहीं है नेगेटिव यहाँ, ठीक है। तीसरा अब आपको एक चीज और देखनी है कि क्या आप लोगों का ये जो ए और एम है, यानी कि एप्पल और मैंगो है, कहीं इनमें पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं दिया हुआ मुझे, कहीं इनमें पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं दिया हुआ डायरेक्ट। तो एप्पल और मैंगो में देखो पॉजिटिव रिलेशन भी नहीं है डायरेक्ट, कोई बात नहीं, नीचे चलते हैं। एप्पल और मैंगो में देखो पॉजिटिव रिलेशन देखा नहीं है, ठीक है। उसके बाद में एप्पल और मैंगो में देख लो कोई भी पॉजिटिव रिलेशन है क्या, नहीं है। एप्पल और मैंगो में कोई भी पॉजिटिव रिलेशन नहीं है, नहीं है, ठीक है। तो इससे क्या देखना है, जब नेगेटिव हो तो आपको ढूंढना है कि डायरेक्ट कहीं इन दोनों में पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं दे रखा, यहाँ कहीं भी नहीं है पॉजिटिव रिलेशन, तो कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। अब आपको देखना है कि ये ग्रेप्स और फ्रूट के अंदर कोई नेगेटिव रिलेशन तो नहीं है। पहले में देखा कोई भी इन दोनों में नेगेटिव रिलेशन नहीं है, दूसरे में देखा इन दोनों में कोई नेगेटिव रिलेशन नहीं है, ठीक है, तीसरे में भी नहीं है, चौथे में देखा, यहाँ देखो no grape is fruit, negative relation आ गया, तो ये सीधा सीधा चौथा एलिमिनेट हो, ठीक है। तो एक ऑप्शन हमारा अभी तक एलिमिनेट हुआ है, एक ही ऑप्शन एलिमिनेट हुआ है, वो कौन सा है, फोर्थ है, ठीक है। तो फोर्थ से सिर्फ और सिर्फ मुझे पता लग गया कि भाई साहब ये डी वाला ऑप्शन तो अपना कैंसिल आउट हो, ठीक है, डी वाला ऑप्शन तो अपना क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। अब आपको लगेगा सर इन सब में तो मुझे पता ही नहीं लगा तो मैं कैसे करूं बताओ, ठीक है। एक चीज और आप लोग मुझे बताओ, अगर मान लो कहीं पे कंक्लूजन में ऐसा लिखा है, कहीं पे कंक्लूजन में ऐसा लिखा है some A are not B, तो आप क्या सोचोगे? आप ये सोचोगे कि ए का एक छोटा सा हिस्सा ऐसा होना चाहिए जिसका बी के पूरे सर्किल के साथ में क्रॉस रिलेशन है, ऐसे सोचोगे जैसे मैंने बताया था। अब आप मुझे बताओ कि अगर स्टेटमेंट में कोई भी नेगेटिव नहीं है तो बताओ उसके डायग्राम में कभी क्रॉस आ सकता है? यस और नो बताओ। नहीं आ सकता कभी भी। अगर मान लो आपका स्टेटमेंट में कोई भी नेगेटिव नहीं है तो क्रॉस आएगा ही नहीं। क्रॉस तो कब आता है? क्रॉस जब आता है जब कोई नेगेटिव स्टेटमेंट हो, ठीक है। तो अगर कोई क्रॉस ही नहीं है तो कभी ऐसा ही हो सकता है बताओ? नहीं हो सकता। तो अगर मान लो आपके कंक्लूजन में एक नेगेटिव चीज दी हुई है, ठीक है, तो अगर किसी भी स्टेटमेंट में सारे ही पॉजिटिव हैं तो यहां पे कोई ऐसा है जिसमें सबके सब पॉजिटिव हो? बताओ। यहां पे कोई ऐसा है जिसमें सबके सब पॉजिटिव हो? नहीं है। लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि सारे के सारे पॉजिटिव हो जाएं, तब आपको ये चीज कर देनी है कि उस ऑप्शन को भी एलिमिनेट कर देंगे। लेकिन यहां पे वो वाली कंडीशन लग नहीं पा रही, यहां पे वो वाली कंडीशन क्या नहीं हो पा रही है, लग नहीं पा रही, ठीक है, समझ गए? इतना किस किस को क्लियर हो गया?
सर कंप्यूटर के लिए कुछ जुगाड़ कर दो, करेंगे कंप्यूटर का भी। तुम थोड़ा सा बोलो, तुमसे ही एनर्जी आएगी, थोड़ा सेशन को लाइक वाइक कर दो, थोड़े से स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ाओ, ठीक है। वैसे ही पूरी एनर्जी डाउन है आज। बताओ भाई, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं बैठ रहा, लेकिन किसी क्वेश्चन में बैठ जाए तो वहां पे अपने को करना है। अब आप लोग मुझे ये बताओ कि कितने ऑप्शंस आपको चेक करने पड़ेंगे, कितने डायग्राम बनाने पड़ेंगे, कितने डायग्राम बनाने पड़ेंगे। कुछ लोग बोले सर चार बनाने पड़ेंगे, नहीं चार बिल्कुल भी नहीं, भी नहीं बनाऊंगा मैं, मैं बनाऊंगा सबसे पहले पांचवा, क्योंकि अगर मान लो पांचवा कैंसिल आउट हो गया ना तो ये दोनों जाएंगे ऑप्शन, दोनों ही खत्म हो जाएंगे। या मैं तीसरा चेक करूंगा, तीसरा अगर नहीं फॉलो हुआ तो दो जाएंगे, या दूसरा भी करूंगा तो पहला चेक नहीं करूंगा मैं, क्योंकि पहला चेक कर लिया तो फिर बाकी बाकी चीजें और भी चेक करनी पड़ेंगी, उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। मैं दूसरा चेक करूंगा या तीसरा चेक करूंगा या पांचवा चेक करूंगा, ठीक है। और मैं पांचवा ही चेक करूंगा, क्यों? क्योंकि पांचवे के अकेले की भी बात हो रही है, पांचवे के अकेले की भी बात हो रही है, ठीक है, इसलिए मैं पांचवा चेक करूंगा। क्योंकि अगर मान लो आपने इनमें से फर्स्ट चेक कर लिया, फर्स्ट मान लो फॉलो हो गया, ठीक है, तो फिर आपको सेकंड वाला भी चेक करना पड़ेगा, ठीक है। समझ गए? बताओ। देखो यहाँ पे कंडीशन है कि भाई चार के डायग्राम बनाने पड़ेंगे। अब ऑप्शन से देखो, ऑप्शन से सोचना कैसे है कि भाई किसका क्या बनाऊं मैं। चार ऑप्शन है मेरे पास, एक दो तीन चार। अगर मैं पहले का चेक कर लूंगा और पहला ही सही हो गया, फॉलो कर गया, तो ऑप्शन ए ही आंसर हो जाएगा सीधा का सीधा। लेकिन एग्जामिनर इतना बेवकूफ भी नहीं है कि सीधा सीधा ऐसे दे देगा, ठीक है। लेकिन मैं सेकंड का चेक कर लेता हूँ, या थर्ड का चेक कर लेता हूँ, या फिफ्थ का चेक कर लेता हूँ, तब डायरेक्ट दो ऑप्शंस पे फर्क पड़ेगा, ठीक है। तब डायरेक्ट क्या पड़ेगा, दो ऑप्शंस के ऊपर फर्क पड़ेगा। तो मैं यहां से नीचे से चलता हूं, तो मैं फिफ्थ वाला चेक करता हूं, ठीक है, फिफ्थ वाला चेक करते हैं। चलो फिफ्थ वाला मैंने चेक करना है। Some fruits are oranges, some fruits are oranges, all oranges are apple, सारे के सारे ऑरेंज क्या है, एप्पल है। नो ग्रेप इज फ्रूट, कोई भी ग्रेप क्या नहीं है, फ्रूट नहीं है, तो फ्रूट का ग्रेप के साथ में क्या है, नेगेटिव रिलेशन, ठीक है। कहाँ गए भाई, कौन सा बना रहा था मैं, पांचवा। सम फ्रूट्स आर ऑरेंजेस, ठीक है, ऑल ऑरेंजेस आर एप्पल्स, ठीक है, no oranges is mango, sorry ये पांचवा बना रहे हैं ना, ये इसमें यही कंफ्यूजन है, करते करते स्क्रीन पे दूसरा ही देखने लग जाते हैं, ठीक है। तो सम फ्रूट्स आर ऑरेंज बना दिया मैंने, ऑल ऑरेंजेस आर एप्पल बना दिया मैंने, नो ऑरेंजेस मैंगो अब मुझे बनाना है, कोई भी ऑरेंज मैंगो नहीं है, येलो, ठीक है, एम अच्छे से लिख देना भाई। उसके बाद में some grapes are mango, some grapes are mangoes, कुछ ग्रेप्स क्या है, मैंगो।
देखो भाई ध्यान से समझो अब। क्वेश्चन है बोला some grapes are fruit is a possibility. कुछ ग्रेप्स को उठा के क्या फ्रूट्स में ले जा सकता हूं मैं? बिल्कुल ले जा सकता हूं, ठीक है, कोई भी क्रॉस नहीं रोकेगा। अब ये बार बार पढ़ाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने लास्ट में आप लोगों को जो क्लास थी उसमें ये चीज़ समझा दी थी। अब मैं वो कॉन्सेप्ट समझाने लग जाऊंगा कि पॉसिबिलिटी सही होगी कि नहीं होगी, तो फिर रिवर्स नहीं पढ़ा पाऊंगा। तो आराम से थोड़े ग्रेप्स उठा के ले जा सकते हैं, यहाँ पे ले जा सकते हैं। तो पहला तो फॉलो हो गया। दूसरा देखना, some apples are not mangoes. तो एप्पल का एक छोटा सा हिस्सा ऐसा दिख रहा है जो मैंगो के साथ में क्रॉस रिलेशन हो। तो क्या एप्पल का ऐसा छोटा हिस्सा दिख रहा है? एप्पल का देखो ये वाला एक छोटा हिस्सा है जिसका मैंगो के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है। इसका मतलब मेरा पांचवा फॉलो हो गया। पांचवा जैसे ही मेरा फॉलो होता है ये दोनों ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाएंगे मेरे, ठीक है। अब मुझे थर्ड और चेक करना है बस, तो थर्ड और चेक कर लूंगा मैं, ठीक है। थर्ड चेक करो भाई, थर्ड में क्या बोल रहा है question, all fruits are oranges, सारे के सारे फ्रूट क्या है, ऑरेंजेज है, ठीक है। ऑल ऑरेंजेज आर एप्पल, सारे के सारे ऑरेंज क्या है, एप्पल है। उसके बाद no grape is fruit, sorry कौन सा वाला चेक कर रहा हूं मैं अभी, थर्ड वाला और चेक कर रहा हूं। तो थर्ड में ये बना no orange is mango, no orange is mango, ये लो। उसके बाद बोला ऑल ग्रेप्स आर एप्पल्स, ठीक है, सारे के सारे ग्रेप्स क्या हैं, एप्पल्स हैं। तो ग्रेप्स को एप्पल के अंदर यहाँ बना दो कहीं, ये ग्रेप्स। अब देखेंगे हम लोग, ये डायग्राम बना के आप खुद चेक कर पाएंगे। Some grapes are fruit is a possibility, कुछ ग्रेप क्या फ्रूट हो सकते हैं? यहां से कुछ ग्रेप्स को उठाओ और फ्रूट में ले जाओ, कोई नहीं रोकेगा क्रॉस, आराम से ले जा सकता हूं। तो पहला वाला फंडा मेरा सही हो गया। Some apples are not mangoes, apple का एक छोटा सा हिस्सा मैंगो के पूरे सर्किल के साथ में क्रॉस रिलेशन होना चाहिए। तो बताओ एप्पल का ये वाला एक छोटा सा हिस्सा है, इसका मैंगो के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है, तो ये भी फॉलो हो रहा है, दोनों के दोनों फॉलो हो रहे हैं। तो यहाँ पे हो गया मेरा स्टेटमेंट थर्ड एंड फिफ्थ। तो मुझे दो ही वेन डायग्राम बनाने पड़े, मुझे दो ही वेन डायग्राम बनाने पड़े। अब ईमानदारी से एक बार कमेंट करके बताओ कि समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। अभी तक कॉन्सेप्ट में मैंने ये बोला है कि अगर आप लोगों को पॉजिटिव दिया हुआ है तो डायरेक्ट, डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन देखो, अगर हो गया तो सीधा कैंसिल आउट कर दो। इसके अलावा मैंने बोला अगर नेगेटिव दिया हुआ है तो डायरेक्ट पॉजिटिव देख लो, डायरेक्ट पॉजिटिव देखो, अगर कोई दिया हुआ है तो कैंसिल आउट कर दो। नेगेटिव दिया हुआ है और अगर सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव हैं तो वो ऑप्शन भी कैंसिल आउट हो जाएगा।
ठीक है, तो ध्यान से थोड़ा समझते चले जाओ, आराम से सारी चीजें हो जाएंगी। आओ भाई देखो, इसने बोला ऑल वाटर्स आर जूसेस, तो वाटर का जूस के साथ में पॉजिटिव रिलेशन है भाई। फिर बोला some juices are not liquid, तो जूस का लिक्विड के साथ नेगेटिव है। तो ऐसे सीधा ही बना लिया करो अगर तीनों आपस में से लिंक है तो। तो इसका इससे कोई लेना देना नहीं है, जूस लाइन जिसके बीच में है ना उसका डायरेक्ट रिलेशन है। अब डायरेक्ट देखो, सबसे पहले, सबसे पहले में मैंने देखा कि कहीं वाटर और जूस का नेगेटिव रिलेशन तो नहीं है, तो देखो वाटर जूस का नेगेटिव तो नहीं है। देखो जूस और लिक्विड का कहीं पॉजिटिव तो नहीं दे रखा, जूस और लिक्विड का भी पॉजिटिव नहीं दे रखा, तो पहला मैं एक बार कंसिडर कर सकता हूँ, ठीक है। दूसरा देखो लिक्विड और मिल्क में नेगेटिव है, छोड़ो। जूस और लिक्विड में कोई डायरेक्ट रिलेशन तो नहीं है, नहीं है। सेकंड वाला भी नहीं कैंसिल आउट होगा कुछ भी। थर्ड वाले में देखो, थर्ड वाले में सारे के सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव है, क्या इस कंडीशन में कभी भी ये नेगेटिव वाला सही हो पाएगा? बताओ। क्या तीसरे नंबर में यही तो बोल रहा था मैं, सारे के सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव आ गए, तो क्या ये नेगेटिव वाला सही हो सकता है? कभी भी इस कंडीशन में नहीं हो सकता, कैंसिल आउट कर दो। सेम टू सेम पोजीशन से पांचवा ऑप्शन भी कैंसिल आउट हो गया, सारे के सारे पॉजिटिव। दो ऑप्शन कैंसिल आउट हो गए हमारे, थर्ड और फिफ्थ कैंसिल आउट हो गए, थर्ड और फिफ्थ कैंसिल आउट होते हैं। देखो एक गया, दो गया, तीन ऑप्शन चले गए, दो ही ऑप्शन बचे हमारे पास, ठीक है। अगर आगे दिमाग नहीं भी लगाओ तो चौथा वाला बना के देख लो बस, अगर फॉलो कर गया तब तो डी आंसर हो जाएगा, नहीं तो ए आंसर हो जाएगा। समझे कि नहीं समझे बताओ? ठीक है, बताओ भाई, समझ गए? दो ऑप्शन है मेरे पास, फर्स्ट सेकंड और फोर्थ बोल रहे हैं। फोर्थ को चेक करूंगा मैं, फोर्थ का बना लो अब। All waters are milks, all waters are milk. फिर बोला ऑल मिल्क्स आर जूस, सारे के सारे मिल्क क्या हैं? जूस हैं। फिर बोला नो लिक्विड इज मिल्क, कोई भी लिक्विड मिल्क नहीं है। ये लो देखो आप ऊपर, ऑल वाटर आर जूसेस, क्या वाटर का पूरा सर्किल जूस के अंदर आ रहा है? देखो आ रहा है ना, तो ये भी सही हो गया इसके हिसाब से पहला वाला। Some juices are not liquid, क्या जूस का एक छोटे से हिस्से का लिक्विड के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है? देखो सर जूस के इस वाले हिस्से का लिक्विड के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है, तो चौथा फॉलो हो गया यहाँ पे, तो ऑप्शन डी आंसर हो गया। मुझे चेक करने की जरूरत नहीं फर्स्ट और सेकंड। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, पहले ऑप्शन एलिमिनेट करो फिर ऑप्शंस में से दिमाग लगाओ, ठीक है जी। उम्मीद करता हूं समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ। एकदम आसान ट्रिक है कि नहीं है? अगर जिसको बेसिक क्लियर है ना syllogism के, ये ट्रिक ऐसे आ जाएगी। थोड़ा सा मैं मानता हूं कि आज और भी एफिशिएंसी से पढ़ाया जा सकता था, थोड़ा सा छः घंटे की ट्रेवलिंग हुई है, लेकिन फिर भी कॉन्सेप्ट तो कॉन्सेप्ट है। देखो अगर ध्यान दोगे तो सीख जाओगे सारी की सारी चीज़ें, है ना, सीख जाओगे सारी की सारी चीज़ें।
ये मैंने पढ़ लिया था, ये भी पढ़ लिया था। चलो ये वाला करो, ये वाला आप लोग सोल्व करो, इतने में पानी वानी पी लेता हूँ। बताओ इसका आंसर बताओ, सब लोग आंसर देंगे तभी आगे बढ़ेंगे। देखो क्वेश्चन बोल रहे some monkeys are being cat is a possibility. Monkey और कैट के अंदर पॉजिटिव रिलेशन है, वो भी सम की पॉसिबिलिटी है, लिख दिया मैंने। Some rats being monkey is a possibility, ठीक है। मंकी और रेट के अंदर सेम टू सेम यही रिलेशन है, तो मैंने ऐसे ही दिखा दिया कि भाई पॉजिटिव और वही है, सम की पॉसिबिलिटी है, ठीक है। ये फंडा हो गया अपना। अब देखो डायरेक्ट नेगेटिव तो नहीं है, नो वाला सम की पॉसिबिलिटी में नेगेटिव नो को ही माना जाएगा, सम नोट को आप डायरेक्ट नेगेटिव मत मान लेना क्योंकि पॉसिबिलिटी सही हो जाती है उस केस में। तो नो देखो सबसे पहले इसने देखा, पहले ऑप्शन में देखो नो रेट इज मंकी, कोई भी रेट मंकी नहीं है, तो रेट और मंकी में तो पॉजिटिव रिलेशन था, डायरेक्ट नेगेटिव दे दिया, ऑप्शन कैंसिल आउट। ऑप्शन क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। यहाँ नेगेटिव दिया गया नो मंकी इज डॉग, तो ये भी डायरेक्ट मतलब कुछ इसका लेना देना नहीं है नेगेटिव का। यहाँ दिया गया नो रेट इज मंकी, ठीक है, तो रेट और मंकी में देखो यहाँ तो पॉजिटिव रिलेशन है, समझ रहे हो, रेट और मंकी में यहाँ तो पॉजिटिव रिलेशन है, वहाँ डायरेक्ट नेगेटिव दे दिया गया, ये रहा, तो ये ऑप्शन भी कैंसिल आउट हो गया। जैसे ही थर्ड कैंसिल आउट हुआ, दो ऑप्शन कैंसिल आउट हो गए, और पहला वाला तो पहले ही कैंसिल आउट हो चुका, दो ही ऑप्शन बचे हैं बस। अगर आगे कैंसिल नहीं कर रहे हो ना तो भी देखो मुझे एक ही डायग्राम बनाना पड़ेगा, चार नंबर बना के देख लूँगा, अगर बन जाएगा तो डी ऑप्शन हो जाएगा, नहीं तो ई हो जाएगा। पाँच नंबर नहीं बनाऊँगा अब मैं, क्यों, पाँच में तो कंफ्यूजन फिर रह जाएगा दोनों में, तो चार नंबर बनाऊँगा मैं यहाँ पे, क्यों, अगर मैंने पाँच बना दिया तो फिर मुझे चार भी बनाना पड़ेगा, मैं चार ही बना लूँगा। अगर फॉलो हो गया चार में तो ऑप्शन डी आंसर हो गया, नहीं होया होगा तो ई आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में मैंने नेक्स्ट देखा, सीधा सीधा देखो रेट और मंकी में यहाँ भी नेगेटिव रिलेशन दिया हुआ है, तो ये चार नंबर भी कैंसिल आउट हो गया, तो चार नंबर भी कैंसिल आउट हो गया, तो ये ऑप्शन भी गया, ये लो ई ऑप्शन बचा है, कुछ भी नहीं है। बहुत आसानी से हम लोगों ने कर लिया।
ऐसे आपको करना है। आईआईटी, भाई हम आईआईटी वाले नहीं हैं, हम एनआईटी वाले हैं, ठीक है, आईआईटी से थोड़ा नीचे। एक स्टूडेंट बार बार में आईआईटी कमेंट कर रहे हैं। एजू वेब क्या हो गया भाई, आईआईटी का मतलब नहीं समझा मैं। ठीक है जी, चार एलिमिनेट हो गया क्या? हाँ, तो ओनली स्टेटमेंट फाइव का आंसर हो गया। ठीक है, अगर आपको किसी कंडीशन में ज्यादा बनाने पड़ते हैं तो वो तो हमें बनाना आता ही है, लेकिन हमें तो ऑप्शन एलिमिनेट करना सीखना है। नेक्स्ट आ जाओ, देखो क्वेश्चन ने बोला नो कार इज बाइक, तो कार और बाइक में नेगेटिव रिलेशन है direct. All bike being race is a possibility, bike और रेस में, इसमें बाइक और रेस में क्या है, ऑल की पॉसिबिलिटी है, पॉजिटिव पॉसिबिलिटी ऑल की है, लिख दिया बस, इतना ही लिखना है बस। अब आ जाओ ऑप्शंस के ऊपर आ जाते हैं अपन, तो खेल चालू करते हैं यहीं से। नेगेटिव वाला देखो सबसे पहले, नो बाइक इज लेप दिया है यहाँ पे, और तो कुछ है नहीं, ठीक है। कार और बाइक में भी डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशन नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ देखो ध्यान से, ऑल कार्स आर बाइक, क्या कार और बाइक में नेगेटिव रिलेशन था क्या, डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशन दिया गया है, डायरेक्ट देखना है, बिल्कुल दिया गया, ऑप्शन कैंसिल हो गया। लो, अगर यहाँ नेगेटिव तो है तो डायरेक्ट पॉजिटिव नहीं होना चाहिए, अगर यहाँ पॉजिटिव है तो डायरेक्ट नेगेटिव नहीं होना चाहिए, सिंपल सा फंडा, ठीक है। सेकंड आ जाओ, यहाँ देखना बाइक और रेस में सीधा नेगेटिव रिलेशन दिया गया है, ठीक है। यहाँ तो बाइक और रेस में पॉजिटिव है तो ये भी कैंसिल आउट हो गया। फर्स्ट और सेकंड गए, फर्स्ट और सेकंड जाते ही दो ऑप्शन तो गए, खत्म हो गए, ठीक है। आ जाओ आप, सब मैचेस आर बाइक्स, ठीक है, नो बाइक इज लेफ्ट, तो देखो आगे पढ़ते चले जाओ, कार और बाइक में देखो यहाँ पे पॉजिटिव रिलेशन दिया गया, यहाँ कार और बाइक में negative relation, cancel out, third भी कैंसिल आउट हो गया, थर्ड कैंसिल आउट होते हैं, ऑप्शन सी भी खत्म हो गया। आगे देखते हैं, यहाँ दिया गया no bike is race, bike और रेस में डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन दे दिया, तो ये भी चौथा भी कैंसिल कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। तो एक ही बचा, चौथा कैंसिल आउट होते ही ऑप्शन भी गया, ऑप्शन ई बचा। कुछ भी करने की जरूरत ही नहीं है।
IIT is everything emotion internal power. हाँ जी, जिनके लिए होता है, मेरे लिए भी था कभी इमोशनल, बहुत मेहनत की लेकिन नहीं हुआ, थोड़ा सा नीचे हो गया, कोई बात नहीं, होता है जीवन में। सर आप इतने अच्छे तरीके से कैसे समझा देते हो, मुझे समझ नहीं आता। ठीक है, वो तो अच्छा तरीका, तो मेहनत करोगे तो अच्छा तरीका भी निकलता है। सर मेंस में ऐसा ही आएगा, और क्या होगा, ऐसा ही आएगा। मैंने पढ़ लिया है चिराग आपका कॉन्सेप्ट, ठीक है। आ जाओ आप, देखो थोड़ा सा धीरे से पढ़ूँगी, मेंस का ऐसे ही इजी बना बना के पढ़ा दूँगा सारा मैं, चिंता करने की जरूरत नहीं है। पजल डी आई सब इजी बना देंगे। All rooms being fan is a possibility, सारे के सारे रूम क्या है, फैन है, ये पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे मुझे दिया गया है, क्या दिया गया है कि पॉजिटिव पॉसिबिलिटी है ऑल में। No room is table, room और टेबल में डायरेक्ट नेगेटिव है, रूम और टेबल में। आ जाओ फंडे पे आ जाते हैं अपने। ओ सॉरी, हाँ, तो हमें देखना है कि रूम और टेबल में कहीं पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं है डायरेक्ट, ठीक है, और ये रूम और फैन में नेगेटिव तो नहीं है डायरेक्ट, ठीक है। देखो भाई यहाँ पे क्वेश्चन में पहला ऑप्शन दिया गया नो रूम इज फैन। बताओ रूम और फैन में क्या डायरेक्ट नेगेटिव हो सकता है? नहीं हो सकता, यहाँ तो डायरेक्ट नेगेटिव दिया गया है, खत्म कहानी। नेक्स्ट आ जाओ, ठीक है, यहाँ नेगेटिव वाला देखो, नो चेयर इज टेबल, तो नहीं बनी बात, कोई भी नेगेटिव नहीं हुआ। क्या रूम और टेबल में तो डायरेक्ट कहीं पॉजिटिव नहीं दे, दे रखा, रूम और टेबल में भी पॉजिटिव नहीं दे रखा, तो इसका अपन लोग देखेंगे, बना लेंगे, ठीक है। एक ऑप्शन फिलहाल एलिमिनेट हो चुका है। तीसरे में जाएँगे, फिर से नो रूम इज फैन दिया हुआ है, तो ये वाला थर्ड भी ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया, थर्ड कैंसिल आउट हो गया तो ऑप्शन सी भी कैंसिल आउट हो गया। फिर से नो रूम इज फैन दे रखा है, ठीक है, नो चेयर इज टेबल, वो सब देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना सा देखना है, तो फोर्थ भी कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। फोर्थ कैंसिल आउट हुआ तो ये भी कैंसिल आउट हो गया, ये भी कैंसिल आउट हो गया, आगे देखने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन बी बचा, कुछ बचा ही नहीं, नीचे वाला देखना ही नहीं है हमें, ऑप्शन क्या बचा, बी आंसर बचा बस, ठीक है। तो ऐसे ऑप्शन सेट होके आते हैं, तो आप चाहोगे तो अच्छे से कैलकुलेट कर चीज़ों को बना सकते हो। ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन इंटेंशनली मैंने ऐसे बना रखे हैं, मैंने ये क्वेश्चंस जो सीट्स के अंदर जो ऑलरेडी सीट्स वगैरह अवेलेबल हैं इंटरनेट पे, इधर उधर बुक्स में, वहाँ से ये क्वेश्चन लिए। मैंने एक भी क्वेश्चन अपने हाथ से फ्रेम नहीं किया इसमें, एक भी क्वेश्चन, ठीक है। तो ये आते ही ऐसे ही ऑप्शन सेट हो गए। आ जाओ नेक्स्ट, देखते हैं भाई, no tree is flower, tree और फ्लावर में क्या है भाई साहब, नेगेटिव रिलेशन है भाई। सब प्लांट्स आर फ्लावर, प्लांट और फ्लावर में पॉजिटिव है। आ जाओ भाई, नेगेटिव देखो, ट्री और रूट, रूट और फ्लावर में है तो कुछ फर्क नहीं पड़ा, प्लांट और फ्लावर में नहीं होना चाहिए डायरेक्ट नेगेटिव। ठीक है जी, समझ गया मैं बात। आ जाओ फिर नेक्स्ट आ जाओ, इन दोनों में पॉजिटिव नहीं होना चाहिए, ट्री और फ्लावर में, तो वो भी नहीं है यहाँ पे, वहाँ पे खत्म हो गई कहानी। यहाँ देखो फ्लावर और प्लांट में डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन दिया हुआ है, जबकि फ्लावर और प्लांट में यहाँ तो पॉजिटिव होना चाहिए। तो सर जी ये कैंसिल आउट हो गया सेकंड, सेकंड जैसे कैंसिल आउट हुआ ऑप्शन बी कैंसिल आउट हो गया। उसके बाद में आ जाओ, ठीक है, देखा मैंने नो रूट और फ्लावर है तो डायरेक्ट नेगेटिव नहीं है। पॉजिटिव देखो भाई, ट्री और फ्लावर में कहीं पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं है, ट्री और फ्लावर में भी यहाँ पे डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशन नहीं है, तो थर्ड का देखेंगे अभी अब हम लोग। ठीक है, फर्स्ट और थर्ड में है हमारे पास गुंजाइश अभी। ठीक है, नेगेटिव यहाँ देखो नो फ्लावर इज प्लांट दे रखा है, चौथा ऑप्शन भी कैंसिल आउट हो गया, क्योंकि फ्लावर और प्लांट में तो यहाँ पे क्या है पॉजिटिव रिलेशन है या डायरेक्ट नेगेटिव दे रखा है, तो ये भी काम बन गया। ठीक है, पांचवा ऑप्शन, आप लोग मुझे एक बात बताओ, जब तक क्रॉस नहीं आएगा डायग्राम में तब तक नो सही हो सकता है? नहीं हो सकता। यहाँ तो देखो सारे ही पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो पांचवा भी कैंसिल आउट हो गया। बताओ सारे पॉजिटिव हैं कि नहीं है? जब सारे पॉजिटिव हैं तो ये नो कैसे सही हो जाएगा यहाँ पे? बिल्कुल नहीं हो सकता। ठीक है, इसलिए पांचवा भी कैंसिल आउट हो गया। तो दूसरा चौथा पांचवा कैंसिल आउट हो गया, चौथे और पांचवे पे ये भी फंडा कैंसिल आउट। ठीक है, आपका बता फर्स्ट और थर्ड में से कुछ न कुछ होगा, यही क्वेश्चन बोल रहा है। ठीक है, अब इसमें भी कोई लोग दिमाग लगाएँगे, थोड़ा सा एडवांस में सोचेंगे तो आप और भी सोच सकते हो, लेकिन मैं आपको इतनी ज़्यादा चीज़ों में उलझाना नहीं, कंफ्यूज नहीं करना चाहूँ, ठीक है ना। तो नहीं तो फिर आप उसमें क्या हो जाओगे, कंफ्यूजन में पड़ जाओगे। ठीक है, इसलिए इन दोनों में से किसी एक का बना लो, किसी का ही बना लो। मैं मान लो फर्स्ट का बना लेता हूँ, फर्स्ट का बनाना थोड़ा सा आसान है। नो ट्री इज रूट, कोई भी ट्री रूट नहीं है, ये बना रहा हूँ। नो रूट इज फ्लावर, कोई भी रूट फ्लावर नहीं है। फिर बोला some flowers are plant, some flowers are plant, check कर लो। ठीक है, नो ट्री इज फ्लावर, क्या ट्री के पूरे सर्किल और फ्लावर के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन है? नहीं है, तो ये फॉलो ही नहीं करेगा। तो आपका फर्स्ट वाला भी कैंसिल आउट हो गया, तो आपका थर्ड फॉलो करेगा। एक वेन डायग्राम बनाना पड़ा बस।
सर आप अपनी जर्नी बताओ ना सर, फिर कभी बता देंगे, पढ़ लो आज थोड़ा सा, ठीक है भाई। आज क्लास में क्या हो गया, मेंस मेंस चिल्लाते रहते हो, जब मेंस का आता है सब लोग भाग जाते हो, आधी संख्या हो जाती है स्टूडेंट्स की, है ना। ठीक है, जर्नी भी बताएंगे फिर कभी। हाँ समझ में आ रहा है? एक बार सब लोग लाइक की संख्या बढ़ा के और कमेंट में वाई लिख के मुझे बता दो कि हाँ सर सब कुछ ठीक है और समझ में आ रहा है हमें। फिर मैं आगे के क्वेश्चंस पे बढ़ता हूँ। बड़ा फास्ट चल हो रहा है आज तो, मुझे उम्मीद नहीं थी इतना जल्दी जल्दी समझ जाओगे तुम लोग। ये बोल रहा है एजू ए, सर आप इस प्लेटफॉर्म में कैसे आ गए हो? फिर मैं ऐसे ही आ गया हूँ, फिर कभी बताऊंगा। मैं किसी प्लेटफॉर्म में नहीं आया हूँ, Bankers Point तो अपना ही है, एक बच्चे की तरह बड़ा किया है मैंने Bankers Point को, छोटे से एकदम छोटा सा चैनल जीरो से स्टार्ट किया था मैंने खुद ने अकेले ने, और वहाँ से हम चीज़ों को यहाँ तक लेके आए। आ जाओ, at least some red being blue is a possibility. Red और ब्लू पॉजिटिव है, पॉसिबिलिटी है और सम की है, ऐसे लिख दिया करो। Some yellow are red, yellow और रेड के अंदर क्या है, पॉजिटिव रिलेशन, सारे पॉजिटिव पॉजिटिव है। नेगेटिव वाले पे दावा बोल दो, अब नेगेटिव कहाँ कहाँ पे है। यहाँ पे इस क्वेश्चन के माध्यम से एक नई चीज और सिखाऊंगा, ध्यान से समझना। इसने बोला रेड और ब्लू में सीधा सीधा नो का रिलेशन है, रेड और ब्लू में नो का रिलेशन है, ऑप्शन कैंसिल आउट, फर्स्ट वाला कैंसिल आउट हो गया, फर्स्ट कैंसिल आउट होते ही खत्म कहानी पहले ऑप्शन की, ठीक है। यहाँ दे दिया गया फिर अपने पास में no black is blue, black और ब्लू में दिया गया नेगेटिव तो छोड़ो, इसको बाद में देखेंगे क्योंकि यहाँ तो सारे पॉजिटिव है, डायरेक्ट होना चाहिए। यहाँ बोला गया नो रेड इज ब्लू, फिर से डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन, फिर से तीसरा ऑप्शन भी कट गया। तीसरा ऑप्शन कटते ही सी और डी दोनों दो ऑप्शन एक साथ उड़ गए। हमारे पास सिर्फ दो ही ऑप्शन बचे हैं, बी और ई। अभी भी कोई दिमाग लगाएगा ज्यादा से ज्यादा आगे चेक नहीं करके सीधा पांचवा बना के देख लेना, या दूसरा बना लो, चौथा, कोई भी एक बना लो। अगर दूसरा बन गया तो बी ऑप्शन हो जाएगा, चौथा बनाया तो वो बन गया तो बी ऑप्शन हो जाएगा, नहीं बना दूसरे और चौथे में से कोई तो ई ऑप्शन हो जाएगा। कोई भी बना के देख लो तीनों में से, उसी से आंसर का पता लग जाएगा आप लोगों को, उसी से आंसर का पता लग जाएगा। फिर भी हम आगे देखते हैं कि अब तक कटी जाए कुछ, कुछ न कुछ। फिर देखो यहाँ पर चौथे और पांचवें में भी no red is blue, no red is blue, नहीं नहीं नो ब्लैक इज ब्लू, चौथे में लिखा हुआ नो रेड इज ब्लू, चौथा ऑप्शन भी कैंसिल आउट हो गया। चौथा कैंसिल आउट होते ऑप्शन बी कैंसिल आउट हो गया, ऑप्शन ई आंसर होगा। कुछ भी बनाने की जरूरत नहीं है, कुछ भी बनाने की जरूरत नहीं है। आप इंटर, आपको लगेगा कि सर ने ये क्वेश्चन ऐसा सेट किया होगा, मैंने नहीं सेट किया है, ठीक है। और मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि ऐसे हर क्वेश्चन में ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन एग्जाम में आते हैं वहां होते हैं ऑप्शन एलिमिनेट, वही मैं सिखा रहा हूँ।
सर प्रैक्टिस सीट में क्वेश्चन बढ़ा दो। हाँ बढ़ाएँगे, धीरे धीरे रुक जाओ। सीट्स की व्यवस्था बहुत लार्ज स्केल पे मैं व्यवस्था ही कर रहा हूँ, ठीक है। आपके लिए मंथ में क्वेश्चंस देने हैं मुझे, एक साथ पूरी एक बुक बना के दूँगा आपको हर महीने। आपको और भी बहुत सारी चीज़ें देने वाला हूँ मैं, ठीक है। एक बार हमने कंटेंट का खजाना दिया था, तो उसी तरीके की दोबारा से कुछ चीज़ें मैं लेके आऊँगा। थोड़ा सा रुक जाओ, समय दो मेरे को थोड़ा, अभी स्टार्ट ही हुआ है बैच, अभी मैं यूट्यूब पे रोज़ आने ही लग गया हूँ, तो धीरे धीरे चीज़ें ज़बरदस्त तरीके से होंगी। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, some bags are being shirt is a possibility. Bag और शर्ट में पॉजिटिव रिलेशन है और वो भी सम की पॉसिबिलिटी है, लिख दिया मैंने। Some pants are big bag is a possibility. Pant और बैग में भी डायरेक्ट रिलेशन है आपका पॉजिटिव, वही सम की पॉसिबिलिटी है, ठीक है, लिख लिया मैंने। अब सीधा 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 डायरेक्ट नेगेटिव होने वाले देखूँगा, तो यहाँ पे देखो नो पेंट इज बैग, यहाँ देखो पेंट और बैग में देखो पॉजिटिव रिलेशन है, यहाँ no pant is bag, no pant is bag, एक तीन चार खत्म कहानी, एक तीन ये चार का चार का लो, कुछ और चेक करने की जरूरत ही नहीं है, कुछ और चेक करने की जरूरत ही नहीं है। ऑप्शन ई आपका सही आंसर हो गया। अरे समझ गए कि नहीं समझ गए? ठीक है, आ जाओ फिर नेक्स्ट आ जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सारे क्वेश्चन सोल्व कर लेंगे हम लोग। ठीक है, ये क्वेश्चन आया थोड़ी गया था, डॉग वाला नहीं आया था, dog rat cat being dog is a possibility नहीं आया था, ये कैट डॉग ये सारे लोग ऐसे ही क्वेश्चन बनाते हैं, ठीक है। डॉग और कैट रेट में आपका पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। Some cat being dog is a possibility, तो डॉग और कैट में पॉजिटिव है, पॉसिबिलिटी है, वो भी सम का है, मैंने लिख दिया। देखता हूँ अब मैं मेरा फंडा लगाता हूँ। नो रेट इज डॉग, क्या रेट और डॉग में नेगेटिव रिलेशन हो सकता है? देखो यहाँ नेगेटिव दिया गया, ऑप्शन कैंसिल आउट, ठीक है। यहाँ देखो कैट और डॉग में डायरेक्ट नेगेटिव दिया गया है, लेकिन यहाँ तो पॉजिटिव है, ठीक है, तो ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ रेट और कैट में दिया है, तो रेट और कैट में देखो डायरेक्ट कोई भी रिलेशन नहीं है, तो डायरेक्ट नहीं कैंसिल आउट करना है इसको, ठीक है। आगे बढ़ते जाओ, यहाँ देखो फिर से कैट और डॉग के अंदर नेगेटिव दे दिया गया है, तो ये ऑप्शन भी कैंसिल आउट हो गया, कैट और डॉग में दे दिया गया, ठीक है। यहाँ देखो रेट और डॉग में नेगेटिव दे दिया गया है, तो ये भी कैंसिल आउट हो गया, सारे कैंसिल आउट हो गए भाई, सिर्फ तीसरा ही बचा, ओनली कथन तीन, option number C is your answer. थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन लगाओगे डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व होगा, थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन लगाओगे डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व होगा।
ठीक है, इसी तरीके से आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छे से चीज़ें हो जाएंगी। ये क्वेश्चन मैंने करा दिया था, आ जाओ आप नेक्स्ट। ये देखो, at least some states are district, कुछ स्टेट क्या है डिस्ट्रिक्ट है, मैंने बना दिया यहाँ पे, ये पॉजिटिव रिलेशन है यहाँ पे। Some towns being district is a possibility, town और डिस्ट्रिक्ट में पॉजिटिव रिलेशन है और सम की पॉसिबिलिटी है। सीधा सीधा देखते चला जाओ, ऑल की पॉसिबिलिटी होती तो भी वैसे ही होता, कोई टेंशन की बात नहीं है। मैं बोल रहा हूँ आपको एग्जाम में ऐसे ऑप्शन एलिमिनेट होंगे, न-, जिस तरीके सही सीखना चाहिए एक ऑप्शन कम एलिमिनेट कर लेना, ऑप्शन गल-, गलत एलिमिनेट मत कर देना बस, ठीक है। चाहे एक डायग्राम ज़्यादा बना लेना, मेंस में टाइम होता है, लेकिन जहां तक हम कर पाए वो तो करें। जैसे इसमें देखते हैं, क्वेश्चन ने यहाँ पे बोला कि आपका इनमें डायरेक्ट नेगेटिव देखो, नो टाउन इज डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, टाउन और डिस्ट्रिक्ट में डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन है भाई, ये टाउन और डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पॉजिटिव है तो कैंसिल आउट हो गया, तो वैसे ही यहाँ देखो no district is state, district और स्टेट में देखो पॉजिटिव रिलेशन है, यहाँ नेगेटिव दिया गया, सीधा ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया, फर्स्ट और सेकंड कैंसिल आउट हो गए, दो ऑप्शन तो गए। उसके बाद में देखा नो टाउन इज विलेज, यहाँ पे सिर्फ यही दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, थर्ड वाला देख लेंगे हम लोग। चौथा देखो नो डिस्ट्रिक्ट इज स्टेट, फिर से डिस्ट्रिक्ट और स्टेट में क्या पॉजिटिव रिलेशन है, यहाँ पे नेगेटिव दिया गया, ऑप्शन कैंसिल आउट, ठीक है। थर्ड और फिफ्थ बचा सर, क्या बनाओगे थर्ड और फिफ्थ को? चौथा भी कैंसिल आउट हो गया, देखो नहीं, नहीं बनाएंगे, ठीक है। कौन कौन बनाएगा भाई बताओ? दोनों को बनाने की जरूरत नहीं, कोई भी एक बना लो, या तो ये बना लो या ये बना लो, कौन सा बनाओगे उसमें भी खेल है कौन सा बनाने में, ध्यान से समझना। इसमें देखो थर्ड और फिफ्थ और फिफ्थ, अगर फिफ्थ बना लिया और फॉलो हो गया तो कंफ्यूजन हो जाएगा कि थर्ड भी फॉलो कर गया तो थर्ड भी बनाना पड़ेगा, तो आप थर्ड ही बनाओ ना, अगर थर्ड बन गया तो डी ऑप्शन हो जाएगा, नहीं बना तो ई ऑप्शन हो जाएगा, तो थर्ड ही बनाएंगे। बनाओ भाई third, all districts are states, all districts are state, सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट क्या है स्टेट है। सम स्टेट्स आर टाउन्स, कुछ स्टेट क्या है टाउन है। नो टाउन इज विलेज, कोई भी टाउन क्या नहीं है विलेज नहीं है, ये लो ये है यहाँ पे। अब आ जाओ आगे, फॉलो करता है क्या? At least some states are district, क्या स्टेट और डिस्ट्रिक्ट में कुछ कॉमन है सर? पूरा पूरा डिस्ट्रिक्ट ही कॉमन है, तो पहला तो फॉलो कर गया। Some town being district is a possibility, क्या कुछ टाउन यहां से उठा के मैं डिस्ट्रिक्ट में ले जा सकता हूं? बिल्कुल ले जा सकते हैं सर, कोई क्रॉस नहीं रुकेगा, तो फॉलो हो गया। थर्ड वाला बताओ फॉलो हो गया कि नहीं हो गया? थर्ड वाला फॉलो हो गया तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी ही आंसर। अगर मैं फिफ्थ चेक कर लेता, ठीक है, तब भी इस केस में मान लो फिफ्थ नहीं बनता तो दोनों फिफ्थ नहीं बने ऐसा तो हो ही नहीं, मतलब ठीक है, फिफ्थ नहीं बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता, तो थर्ड ही चेक करना था आप लोगों को।
ठीक है, ऑप्शन सी आपका, सी किसने बोला भाई? डी आंसर होगा भाई, both statement third and five. Five में तो बनना ही बनना है क्योंकि दोनों में ही कॉमन है फाइव तो। तीसरा का चेक करना था कि बनेगा कि नहीं बनेगा। पा-, पांचवा चेक कर लेते और बन जाता, बनता ही वो तो, तो आपको फिर तीसरा और चेक करना पड़ता। तो ऐसे दिमाग लगाओ थोड़ा सा, ऑप्शंस में भी लगाओ, यहाँ भी लगाओ, हर जगह पे दिमाग लगाओ कि मैं ऑप्शन कैसे एलिमिनेट करूँ ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, कुछ डक्स क्या है, बर्ड है, ये पॉजिटिव पॉसिबिलिटी है और सम की है, तो पॉसिबिलिटी सम लिखो तो लिख लेना, वरना कोई जरूरी नहीं है। सम स्वान आर डक, तो ये इसमें और इसमें पॉजिटिव रिलेशन है यहाँ पे, ये लो जी। आ जाते हैं सबसे पहले नेगेटिव पे धावा बोलो। यहाँ पे डक और बर्ड में देखो नेगेटिव रिलेशन दिया है डायरेक्ट, और यहाँ तो पॉजिटिव है, नो का रिलेशन दिया है, कैंसिल आउट। ठीक है, अगर समनोट दिया होता तब आप थोड़ा सा सोचते हैं, नो पे ही समनोट वाला भी अगर क्वेश्चन आएगा तो वहां बताऊंगा मैं। ठीक है, यहां भी देखो duck is bird, duck is bird, option number three और फोर्थ में भी दिया हुआ है, तो कैंसिल आउट हो जाएगा, नो का रिलेशन दिया गया। तो first third fourth cancel out हो गए, ये फर्स्ट, इसमें थर्ड है, इसमें फोर्थ है और इसमें भी फोर्थ है, कैंसिल आउट, ओनली फाइव। आगे चेक ही नहीं करना है, आगे चेक ही नहीं करना है, खत्म कहानी। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन ऐसे ही सेट होके आते हैं, इसमें मैं कुछ नहीं कर, आप ये मत सोचना कि सर ऐसे क्वेश्चन नहीं हुए तो क्या हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें मैं चाह रहा हूँ कि समनोट का कोई क्वेश्चन आए तो मैं बताऊं आप लोगों को, पर आ ही नहीं रहा समनोट का क्वेश्चन, क्योंकि एग्जाम में वो एग्जामिनर वैसे ही चेक कर, अ, देता है जो जिसमें आपको ज़्यादा मतलब ऑप्शन एलिमिनेट हो पाए एक दो कम से कम, ऐ-, ऐसा तो देगा, ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन दो बनाने पड़ जाएंगे एग्जाम में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होना है। Some chair being table is a possibility, chair और टेबल के अंदर क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, वो भी पॉसिबिलिटी सम का। ठीक है, some pot being chair is a possibility, chair और पोट में भी वही पॉजिटिव रिलेशन है और वो भी पॉसिबिलिटी सम का। आ जाओ नेगेटिव पे धावा बोलो आप सबसे पहले तो। ठीक है, नेगेटिव पे धावा बोला तो पोट और चेयर में देखो, पोट और चेयर में यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, वहां नेगेटिव दिया है, option cancel out, same to same option number C भी कैंसिल। इसमें यही ऑप्शन है, इनमें से कौन सा फॉलो करेगा, एक ही करेगा। इसमें वो नहीं दिया है ओनली वन सेकंड, वैसे भी नहीं देगा, ऐसे भी आ सकता है। ठीक है, ये थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन फिर भी दो ऑप्शन अपने यहाँ पे एलिमिनेट हो चुके हैं। देखेंगे भाई, यहाँ नेगेटिव चेयर और सोफा में, चलो छोड़ो इसको, no table is chair, table, हाँ देखो टेबल और चेयर में देखो पॉजिटिव रिलेशन है, यहाँ नेगेटिव दे दिया डायरेक्ट नो का, कैंसिल आउट।
ठीक है, यहाँ फिर सारे के सारे पॉजिटिव दिए गए हैं, ये दिया। अब आपके पास में ऑप्शन बचे हैं बी और ई। अब यहाँ पे एक नया कॉन्सेप्ट आएगा, ध्यान से सुनना मेरी बात। जब भी ऐसे क्वेश्चंस आए, ऐसे ऑप्शंस फंसे, तो एक चीज और चेक किया करो। जैसे सारे पॉजिटिव रिलेशन है ना ये, भाई चेयर में, पोर्ट में, टेबल में, सब में पॉजिटिव रिलेशन है, तो एक बार नेगेटिव वाला हटा देना यहाँ से, ऐसे नेगेटिव वाला क्या करना है, हटा देना, और देखना कि तीनों एलिमेंट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। नेगेटिव वाला हटा के देखने, तो टेबल आ गया, ठीक है, पोर्ट आ गया, चेयर आया क्या? नहीं आया, ऑप्शन कैंसिल। कैसे किया ध्यान से समझना, दोबारा से कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। शुरुआत में मैंने बताया था लेकिन वैसा क्वेश्चन नहीं आया था, जरूरत नहीं पड़ी थी, यूज नहीं किया अभी तक, अब यूज कर रहा हूँ। कैसे करना है, अगर सारे ही पॉजिटिव रिलेशन थे, ये जिस जिसके पॉजिटिव रिलेशन है, तो नेगेटिव वाला हटा दो एक बार के लिए और देखो कि सारे एलिमेंट तो हैं कि नहीं है। वो क्यों? क्योंकि देखो एक ही डायग्राम में बनेंगे ना वो सब कुछ। पॉजिटिव रिलेशन तो एक, जैसे ये दो डायग्राम है ऐसे अलग अलग दो हिस्से हैं, तो पॉजिटिव रिलेशन तो इन इन में ही होगा आपस के अंदर, ठीक है। तो ये आपको चेक करना है, ठीक है, कि सब कुछ है कि नहीं है, बताओ। तो ऑप्शन ई आंसर हो गया। इस केस में एक फंडा ये आपका काम करता है, लेकिन ये मैंने बताया था, लेकिन ये चीज अगर आपकी पॉसिबिलिटी दे रहा है, वो भी सम की दे रहा है, तब नहीं लगाना है इसको, ठीक है। तो दूसरे केसेज में कैंसिल आउट हो जाएगा, लेकिन अगर सम में पॉसिबिलिटी दे रखा है तब ये फंडा नहीं लगाना। तो कहाँ लगाना है, कैसे लगा सकते हैं, वो समझाने के लिए पहले मैंने हटाया था इसको, लेकिन मैं एक स्टेटमेंट साथ में और जोड़ रहा हूं कि सम की पॉसिबिलिटी हो तब मत करना है। समझ गए, समझ गए, समझ गए ना। तो अब अगर मान लो नहीं भी हो रहा है तो दोनों में से एक बना के देख लो कोई भी। तो मैं ये बना के देख रहा हूँ, ऑल टेबल आर सोफा, सारे के सारे टेबल क्या है, सोफा है। नो चेयर इज सोफा, कोई भी चेयर सोफा नहीं है। ऑल पोर्ट्स आर टेबल, सारे के सारे पोर्ट क्या है, टेबल है। आ जाओ देख लो भाई। हम chair being table is a possibility, क्या कुछ चेयर को टेबल में ले जा सकते हो आप? नहीं ले जा सकता, बिल्कुल ही नहीं ले जा सकता, तो फॉलो नहीं हुआ। नहीं हुआ तो ये कैंसिल आउट हो गया और ऑप्शन ई हो गया, ठीक है। समझ गए इस बात को?
नेक्स्ट आ जाओ। मैं इस सम नोट में इसलिए नहीं लगा रहा हूँ इसको, मान लो यहाँ पे कोई एलिमेंट होता है ऐसे तो उसमें तो ये घुस ही जाता जाके, इसलिए मैंने लगाया। लेकिन अगर डायरेक्ट पॉजिटिव होता पॉसिबिलिटी को छोड़ के, तब वो जो इससे पहले फंडा बताया था कि भाई सारे एलिमेंट देख लेना नेगेटिव हटा के, वो लगेगा। अगर आगे कोई क्वेश्चन आएगा तो समझाऊंगा मैं। आ जाओ भाई, ये देखो दो कंक्लूजन दिए गए हैं, कई बार बीच में एंड लिख के दे देता कि some homes are floor is a possibility and some ships are not cities. तो ये बीच में मान लो कि कोमा ही है तो उसको कई बार एंड से भी लिख देता है, तो ध्यान से देखेंगे भाई। क्वेश्चन है बोला some homes are floor is a possibility. Home और फ्लोर में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है और आप लोगों की सम की पॉसिबिलिटी है। आगे देखो some ships are not cities, ठीक है, तो शिप और सिटीज इन दोनों के तो है नहीं कोई रिलेशन, वो अलग ही है अपना। शिप और सिटी में क्या है, नेगेटिव रिलेशन। ओके जी, आ जाओ। देखना क्या क्या है, कहीं इन दोनों में नेगेटिव तो नहीं है और कहीं इन दोनों में पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं दिया हुआ है डायरेक्ट। चलो फंडा क्लियर करते हैं। नेगेटिव देखो, antenna is city, no hospital is ship. तो इसमें और इसमें कहीं नेगेटिव रिलेशन दिख रहा है, देखो होम और फ्लोर में देखो नेगेटिव रिलेशन दिख रहा है कहीं पे, होम और फ्लोर में कहीं भी नेगेटिव रिलेशन नहीं दिख रहा है, होम और फ्लोर में, ठीक है। ये होम है भाई, हॉस्पिटल भी लिखा हुआ है, कहीं होम को हॉस्पिटल से कंफ्यूज मत कर देना, इसको होम लिख देता हूँ मैं क्योंकि हॉस्पिटल भी दिया हुआ है, ठीक है। तो होम और फ्लोर में कहीं भी डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन नहीं है, डायरेक्ट है ही नहीं, देखो कहीं भी नहीं है। अब ये आपका जो शिप और सिटीज है इसमें कहीं पॉजिटिव तो नहीं है डायरेक्ट, वो और देख लो शिप और सिटीज में देखा मैंने, शिप और सिटी में पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं है, शिप और सिटी में कोई पॉजिटिव रिलेशन नहीं है, शिप और सिटी में कोई पॉजिटिव रिलेशन नहीं है। क्या अपने फंडे से अभी तक एक भी ऑप्शन एलिमिनेट हुआ क्या? होम तो कहीं आ ही नहीं रहा है, नहीं आ रहा ना होम, एक मिनट, हाँ होम तो कहीं आया, वही मैं सोच रहा हूँ कि कुछ भी ऑप्शन होम तो कहीं आ ही नहीं रहा है, नहीं आ रहा ना होम, हाँ होम नहीं है, ये हॉस्पिटल ही है भाई, यहाँ से इसको हॉस्पिटल कर लो, ये लो जी, और घरों की जगह अस्पताल क्या लिखा है, हॉस्पिटल, ठीक है, तो ये होम नहीं है भाई, हॉस्पिटल ही है। तो आ जाओ फिर से दोबारा से चेक करना पड़ेगा। ठीक है, हॉस्पिटल और फ्लोर में कोई नेगेटिव रिलेशन तो नहीं, ढूंढो भाई, क्या हॉस्पिटल और फ्लोर में ये नेगेटिव रिलेशन है? ए एफ डब्ल्यू आर होगा भाई। हॉस्पिटल और फ्लोर में एक ऑप्शन फोर्थ कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, फोर्थ कैंसिल आउट होते ही ऑप्शन डी कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, चलो एक ही ऑप्शन कैंसिल आउट हुआ हॉस्पिटल और फ्लोर से, एक ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। ठीक है, ऑप्शन तीन, ऑप्शन तीन होम कहाँ है भाई? होम यार ये होम और हॉस्पिटल का क्या फंडा है इधर? अरे होम और हॉस्पिटल एक ही चीज़ है भाई, कहीं पे होम लिख दिया इसने, कहीं पे हॉस्पिटल लिख दिया। एक बार रुको, ऑप्शन थ्री में और लिखा है तो यहाँ पे भी हॉस्पिटल कर लो, हॉस्पिटल। ठीक है, हॉस्पिटल, ये किसी ने कंफ्यूजन में ऐसे ही लिख दिया है, है ना। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, आ जाओ। ठीक है, हॉस्पिटल ही है। अब आपका शिप्स और सिटी में देखो कोई नेगेटिव रिलेशन तो कहीं पॉजिटिव तो नहीं है, शिप और सिटी में कहीं भी नहीं था, मैंने देख लिया था। तो आपका ऑप्शन एक एक यहाँ पे क्या हो गया, आ, कट गया, यहाँ पे एक ऑप्शन कटा है, ऑप्शन नंबर फोर, तो उससे एक ऑप्शन एलिमिनेट हुआ है। अब भी अगर मैं बनाना चाहूँ तो मैं कौन कौन से का बनाऊंगा बताओ? फर्स्ट बनाऊंगा, सेकंड बनाऊंगा, थर्ड बनाऊंगा, फिफ्थ बनाऊंगा, क्या बनाऊंगा मैं बताओ? ठीक है, अभी भी मुझे कितने, एक ही ऑप्शन एलिमिनेट हुआ मान लो, अभी मैं और भी ऑप्शन एलिमिनेट कर सकता हूँ, बताऊंगा कैसे होगा, लेकिन फिर भी मैं मेरे को बताऊँ कि एक ही ऑप्शन एलिमिनेट हुआ। अब बताओ आपको कौन कौन से बना के देखोगे आप, कौन कौन से बना के देखोगे? ठीक है, देखो ध्यान से समझना, अगर आप लोग दूसरा बनाते हो और वो फॉलो हो जाता है तो तीसरा और फर्स्ट बनाना पड़ेगा, तो कोई भी आपको दो ही बना के देखने पड़ेंगे। ठीक है ना, तो उसमें से चौथा तो आपको बनाना ही नहीं है। बताओ चौथा किसी ऑप्शन में आ रहा है? चौथा तो वैसे कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, अब फर्स्ट सेकंड थर्ड और फिफ्थ है, तो इन दोनों में से इसमें देखो फर्स्ट और सेकंड है, यहां से देखो समझना, फर्स्ट सेकंड थर्ड फिफ्थ और सेकंड और थर्ड। तो जो दो जगह पे आ रहा है ना उसको बनाओ आप। जैसे थर्ड दो जगह पे आ रहा है तो थर्ड को बनाओ आप। थर्ड को मान लो मैंने बनाया, थर्ड को बनाता हूं, ऑल फ्लोर्स आर एंटेना। ठीक है, तो ये बना दिया फ्लोर और ये हो गया A. All antenna is ship, yellow भाई ये एंटीना शिप हो गया। ठीक है, नो एंटीना इज सिटी, ये सिटी नहीं है भाई साहब, सिटी काट दिया।
ऑल हॉस्पिटल इज शिप, ठीक है, सारे के सारे हॉस्पिटल क्या हैं, शिप हैं, तो हॉस्पिटल को शिप के अंदर बनाओ। शिप के अंदर ये छोटा सा हॉस्पिटल भी बना दिया हमने। आ जाओ आप देखो, some hospital are floor is a possibility. क्या थोड़े से हॉस्पिटल को फ्लोर में ला सकता हूं मैं? बिल्कुल ला सकता हूं, कोई नहीं रोकेगा, तो फॉलो करके, ठीक है। Some ships are, some ships are not cities. क्या शिप्स का कोई ऐसा छोटा सा हिस्सा है जो सिटी के पूरे सर्किल के साथ क्लोज रिलेशन हो? देखो शिप का एक छोटा सा हिस्सा ये है जो सिटी के पूरे सर्किल के साथ क्लोज रिलेशन, तो ये तो फॉलो हो गया। मैंने क्या चेक किया, मैंने थर्ड चेक किया और थर्ड फॉलो हो गया। तो जैसे ही थर्ड फॉलो होता है तो मेरे बाकी ऑप्शंस कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये वाला ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाएगा, पांच भी, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा सेकंड और थर्ड ये बचेगा और मेरा एक ये बचेगा। तो अब मुझे थर्ड तो फॉलो हो गया, सेकंड और फिफ्थ में से एक और बनाना है बस, सेकंड और फिफ्थ में से एक और बनाना है, ठीक है। बनाओ भाई, मैंने कौन सा बनाया था भाई, सेकंड बनाया था ना, all floor all antenna is ship, some antenna is city, ठीक है। मैंने थर्ड बनाया था, थर्ड कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। तो आपको ऑप्शन बी और इसमें से आएगा, तो बना के सब फटाफट बताओ। थर्ड तो फॉलो होगा ही होगा। अब आप सेकंड और फिफ्थ में से और देखो कौन सा फॉलो होगा। फिफ्थ और सेकंड में से बनाओ एक। बी ऑप्शन आंसर आ रहा है सबका, बी आंसर आ रहा है, तो ऑप्शन बी मार देता हूं मैं, ठीक है। आप लोग बना के देख लेना, आपको बनाना आता है। मुझे तो यही तो सिखाना है कि कितनों के वेन डायग्राम बनाने हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं। देखो इसमें एक ही ऑप्शन हम डायरेक्ट कैंसिल कर पाए, लेकिन फिर ऑप्शन से दिमाग लगा लिया हमने। तो ऐसे थोड़ा सा दिमाग लगा के चलोगे तो पक्का हो जाएगा सारा फंडा क्लियर। ऑप्शन एलिमिनेट करने हैं हम लोगों को। आ जाओ जल्दी से। सम हॉर्सेज आर रेबिट्स, ठीक है, तो हॉर्सेज और रेबिट में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है भाई साहब। Some mats can be horses, तो मैट और हॉर्सेज में भी क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। और सम की पॉसिबिलिटी है भाई साहब, ये लिख दिया। आ जाओ अब डायरेक्ट नेगेटिव नेगेटिव देखो। सबसे पहले नो रोज इज वाइन, ठीक है, नो रेबिट इज हॉर्स, देखो भाई ये नेगेटिव रिलेशन आ गया है, यहाँ भी ये नेगेटिव आ गया, यहाँ भी ये नेगेटिव आ गया, ठीक है। तो रेबिट और हॉर्स में तो देखो पॉजिटिव रिलेशन है, तीन जगह नेगेटिव आ गया, तो एक दो तीन ऑप्शन तो कैंसिल आउट हो गए, दो बचे, दो ऑप्शंस बचे हैं हमारे, ठीक है। तो आ जाओ अब इसमें बना लेते हैं हम लोग, दो में बनाते हैं, कोई भी एक बना लो, काम हो जाएगा। पहला वाला बना के देख लेता हूँ मैं। All mats are rabbits, all mats are rabbits, no mouse is horses, ये मैट है भाई, ठीक है, माउस और मैट में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो नो माउस इज हॉर्सेज अभी आया नहीं, बाद में देखेंगे। सम हॉर्सेज आर रोज, तो ये रोज और रेबिट में भी कंफ्यूज नहीं होना है, ये इसको आर ए भी लिख दिया मैंने। नो रोज इज वाइन, कोई भी रोज वाइन नहीं है, तो ये तो मतलब वो डायग्राम ही अलग अलग बन जाएँगे, ठीक है। देखो मैट और रेबिट का अलग डायग्राम बनेगा, फिर मैट और रेबिट से तो इनका कोई रिलेशन ही नहीं है, तो इन तीनों का अलग डायग्राम बनेगा, ठीक है। तो अलग अलग बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। No mouse is horses, no mouse is horses, some horses are rose, some horses are, देखो थोड़ी सी जगह की कमी है मेरे पास। Some horses are rose, no rose is wine, कोई भी रोज क्या नहीं है, वाइन नहीं है। बनाओ इसमें। सम हॉर्सेज आर रेबिट्स, ठीक है। क्या रेबिट और हॉर्सेज में कुछ कॉमन दिख रहा है? ये रेबिट रहा है, ये हॉर्सेज रहा है, कोई भी कॉमन नहीं दिख रहा है, कुछ है ही नहीं इसके अंदर, ठीक है। तो हमारा सीधा सीधा ही क्या हो जाएगा, ये बी वाला कैंसिल आउट हो जाएगा, ऑप्शन ई आंसर हो जाएगा। सर रिवर्स इनइक्वालिटीज पे भी वीडियोस नहीं, अच्छा रिवर्स इनइक्वालिटी भी आ गया है क्या? सर पाँच बनाओ ओनली वो बन जाएगा, तो ठीक है। तीसरा नहीं बना तो पांचवा तो आंसर होना ही है भाई। मुझे तो दो बचे थे, दूसरा और पांचवा। वैसे आप उल्टे से मैंने बोला है कि पीछे वाले ऑप्शन से बनाया करो, ठीक है। चलो, अरे समझ में आ रहा है ना सबके? बताओ भाई, आ जाओ। Some cake being veg is a possibility, कुछ केक क्या है, वेज है, ठीक है। सम सैंडविच आर केक, तो केक और वेज में आपका क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है और सम की पॉसिबिलिटी है भाई। सैंडविच और केक में पॉजिटिव रिलेशन, ये लो आ जाओ अब।
अब मुझे डायरेक्ट ही दे दिया नो केक इज वेज। ये यहाँ पे देखो नो गायब हो गया इसके पहले का, ये यहाँ पे नो है, मैं लिख देता हूँ ब्लैक कलर से, यहाँ पे नो है, सम है भाई, सम है ये यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है, एक सेकंड रुको, ये यहाँ पे सम है, यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, ये यहाँ पे सम है। चलो तो no cake is veg, cake और वेज में सीधा सीधा नेगेटिव रिलेशन दे दिया गया, ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया। फर्स्ट ऑप्शन कैंसिल आउट होते ही पहला ये भी कैंसिल आउट हो गया। उसके बाद में देखो इसमें भी अरे केक और कुक को, कुक कुछ नहीं है यहाँ पे, केक है सब कुछ। अच्छा केक और कुक अलग अलग हैं, हाँ तो यहाँ पे भाई पूरा लिख लेना है केक, केक और कुक में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। यहाँ देखो नो केक इज वेज फिर से ये दिया हुआ है, ये जानबूझ के से वर्ड देते हैं ताकि आप कंफ्यूज हो जाओ, नेगेटिव रिलेशन दिया हुआ है, तो सीधा सीधा ये भी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। Fourth option, fourth option cancel out होते हैं, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन ये भी कैंसिल आउट हो गया, सी और डी, ठीक है। उसके बाद में मैंने देखा यहाँ पे कई लोग ये मत देखना ना ये कुक और वेज है तो इसको मत कैंसिल आउट कर देना, तो ये काम हो गया अपना, ठीक है। तो अभी तक कितने ऑप्शन कैंसिल हो गए, फर्स्ट और फोर्थ हो गया। अब देखो यहाँ पे दो, तीन और पाँच ये है, इन तीनों में से कोई भी एक बना के देख लो। मान लो दो बनाया और बन गया तब तो ये आंसर है, नहीं बना तो ये आंसर है, ठीक है। तीन बनाया बन गया तो ये आंसर है, नहीं बना तो वो आंसर है, पांच बनाया बन गया तो वो आंसर है, वरना ये आंसर है। एक ही बनाना पड़ेगा, एक वेन डायग्राम में काम हो जाएगा आप लोग, ठीक है। किसका बनाऊं भैया एक वेन डायग्राम, किसी का भी बना लो, पांचवे वाले का बना लो, चलो। All cake are sandwich, all cake are sandwich, all sandwich are cook, सारे के सारे सैंडविच क्या है, कुक हैं, ठीक है। No cake is, sorry, all cake are sandwich, some cakes are cook, sorry ये मैंने दूसरे का पढ़ लिया, पांचवा बना रहे हैं ना हम लोग। सम केक्स आर कुक ये बनाना है, सम केक्स आर कुक ये बना दिया। उसके बाद में क्या लिखा हुआ है, नो कुक इज वेज, कोई भी कुक क्या नहीं है, वेज नहीं है। अब देखो ये पढ़ाते टाइम मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको syllogism का basic concept बिल्कुल दिल से अच्छे से आता है। ये हो गया फंडा यहाँ पे क्लियर। उसके बाद में देखो भाई क्वेश्चन ने क्या बोला, some cake big veg is a possibility, क्या कुछ केक को वेज बना सकते हो? सर ये वाले केक को अगर मैं वेज में लाऊंगा तो कोई भी क्रॉस मुझे नहीं रोक पाएगा, तो सर बन जाएगा ये तो। Some sandwich are cake, sandwich और केक में कुछ कॉमन है क्या? सर पूरा केक ही कॉमन है सैंडविच में, तो पांचवा बन गया, तो ओनली फाइव आंसर होगा। नहीं बनता तो चेक नहीं करना था, सीधा इसको टिक करना था, ठीक है।
आ जाओ भाई। All keys being door is a possibility. Keys है, ये डोर्स है, इनमें पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। क्या है भाई साहब, पॉसिबिलिटी है ऑल की, ये लो। नो की इज कुक, की का कुक के साथ में क्या है, नेगेटिव रिलेशन है भाई, ये लो। आ जाओ, सबसे पहले नेगेटिव वाले देखो, ये रूम और डोर के बीच में नेगेटिव रिलेशन है, तो डायरेक्ट कुछ फंडा नहीं है। ये जो की और कुक है ना, इनके बीच भी पॉजिटिव रिलेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो देखो की और कुक के बीच में कहीं पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं है, नहीं है सर, ठीक है। लेकिन आप एक चीज बताओ मुझे, क्या कहीं पे आपको पहले वाले स्टेटमेंट में कहीं पर भी कुक दिखाई दे रहा है? कई बार ऐसा और खेलता है एग्जामिनर अपने साथ में, बताओ कहीं पर भी कुक दिखाई दे रहा है? अगर मान लो कोई चीज स्टेटमेंट में ही नहीं है तो उसका कंक्लूजन कैसे लिख दोगे आप, बताओ जल्दी से एक चीज बताओ। अगर कहीं पे कोई चीज कंक्लूजन में है, वो स्टेटमेंट में नहीं है, तो कैसे स्टेटमेंट बन जाएगा? तो किस वजह से कैंसिल हो गया? क्योंकि कुक है ही नहीं देखो पूरा इसमें कहीं पे भी, तो ये वैसे ही कैंसिल हो गया पहला वाला, कुक है ही नहीं कहीं पे, ठीक है। यहाँ की और डोर में देखो नेगेटिव रिलेशन है, यहाँ पॉजिटिव था, कैंसिल आउट, ठीक है। इसमें मुझे बताओ सारे के सारे बताओ पॉजिटिव है कि नहीं है? सारे पॉजिटिव है तो नेगेटिव कैसे सही हो जाएगा? ये भी option cancel out. First second third answer, first third और सेकंड, दो ही ऑप्शन बचे हैं बस, वो देख लेते हैं। नो रूम इज लॉक, ठीक है, कुक और कीज नहीं है पॉजिटिव रिलेशन। चौथा भी बना के देखना पड़ सकता है। पांचवे में देखो सारे के सारे बताओ पॉजिटिव हैं कि नहीं है, तो ये नेगेटिव कैसे सही हो जाएगा? सारे पॉजिटिव होते तो नेगेटिव, पांचवा भी कैंसिल आउट, पांचवा कैंसिल आउट होते हैं, ये option cancel out, only four. तो जब भी कोई पहला वाला ऑप्शन इसलिए कैंसिल हो क्योंकि कहीं पे कुक था ही नहीं। किसमें नहीं है कुक? चौथे में नहीं है क्या? चौथे में भी कुक नहीं है क्या? यार ये किसी ने गलत टाइप कर दिया क्या? कहीं पे कुक है, कहीं पर भी नहीं है क्या कुक? तो ये मेरे को लग रहा है कहीं पर भी नहीं है कुक, तो ये भी कैंसिल आउट हो गया। नन ऑफ these answer है इसका, नन ऑफ दीज। ये पता नहीं कुछ क्वेश्चन में गड़बड़ किया होगा, किसी ने टाइपिंग में गड़बड़ कर दी होगी, तो अब मैं क्या ही इसको ठीक करूँगा। तो कहीं पर भी कुक नहीं है तो सीधा ठीक है नन ऑफ दीज लगा दो, कहीं नहीं है तो नन ऑफ दीज आंसर हो गया। ठीक है, मैंने ध्यान नहीं दिया उस चीज़ पे। ठीक है, ओके, टाइपिंग एरर हो गया होगा या कुक कुछ और होगा। अब मैं क्या ही इसमें कब तक सीख बताऊंगा कि भाई क्या है क्या नहीं है। ये लो जी, some bags are being shirt is a possibility. कुछ बैग और शर्ट में पॉजिटिव रिलेशन है, वो भी पॉसिबिलिटी का, सम की पॉसिबिलिटी। ठीक है, पैंट और बैग में भी सेम रिलेशन है, पॉजिटिव और वो भी पॉसिबिलिटी का, सम मेनली पॉसिबिलिटी का। ठीक है, आ जाओ आगे, डायरेक्ट नेगेटिव देखो, नो पैंट इज बैग, बताओ negative relation, no pant is bag, no pant is bag. ठीक है, तो पैंट और बैग में तो यहाँ पॉजिटिव रिलेशन है, तीन जगह पे यहाँ नेगेटिव आ गया, तो फर्स्ट थर्ड और फोर्थ कैंसिल आउट हो गया, first third fourth cancel out हो गया। ये लो, ये ऑप्शन फर्स्ट की तरह है, फर्स्ट की वजह से, ये ऑप्शन थर्ड की वजह से, ये फोर्थ की वजह से, ये फोर्थ की वजह से, ये लो ओनली फाइव। बाकी देखना ही नहीं आप लोगों को, मत कैंसिल होने दो, ओनली फाइव, ओनली फाइव, खत्म कहानी। ऐसे करना है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आ चुका है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ये कुछ क्वेश्चन रिपीट कर दिए हैं जि-, जिसने भी टाइप किया है। ये, ये भी रिपीट है, ये भी रिपीट हो गया, रिपीट हो रहे हैं कुछ क्वेश्चंस, ये भी रिपीट हो गया, ये रिपीट है दोनों क्वेश्चन, ये भी रिपीट है, मैं आर ई पी लिख रहा हूँ, आपको नोट्स में आर ई पी लिख-, लिखा हुआ मिल जाएगा। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन नहीं है, देखते हैं इसको। क्वेश्चन ने क्या बोला है, some pencils can be bag. Pencil और बैग में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है और सम की पॉसिबिलिटी है। Some novels can be author, तो नोवेल और ऑथर में पॉजिटिव रिलेशन है, वो भी सम की पॉसिबिलिटी। आ जाओ नेगेटिव नेगेटिव में चलो फंडा क्लियर कर दो। नो पेंसिल इज ऑथर, तो ऑथर और पेंसिल तो अलग अलग चीज़ है, तो डायरेक्ट नेगेटिव नहीं हुआ। नो पेंसिल इज बैग, ये लो डायरेक्ट नेगेटिव। ठीक है, तो कैंसिल आउट, सेकंड वाला कैंसिल आउट हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी और ई खत्म। नो पेंसिल इज बैग, ये यहाँ नेगेटिव है, यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव है। आगे चलते हैं, यहाँ पे देखो नो पेंसिल इज ऑथर, ठीक है, no novel is author. Novel और ऑथर में देखो यहाँ पॉजिटिव दिया है, यहाँ डायरेक्ट नेगेटिव दिया हुआ है, तो ये ऑप्शन भी कैंसिल आउट, चौथा भी कैंसिल आउट हो गया। चौथा ऑप्शन कैंसिल आउट होते हैं ऑप्शन डी भी खत्म हो गया। ठीक है, क्या पांचवा चेक करने की जरूरत है मुझे? पांचवा कटे ना कटे मुझे क्या करना है, पांचवे का तो खेल ही खत्म हो गया, पांचवा है ही नहीं कहीं, तो पांचवा वैसे ही ऑप्शन की वजह से कैंसिल आउट हो गया, पांचवा है ही नहीं देखो कहीं ऑप्शन में, फर्स्ट और थर्ड है। बताओ फर्स्ट को चेक करूं या थर्ड को? अरे फर्स्ट को चेक कर लिया तो फिर थर्ड को और करना पड़ जाएगा, फर्स्ट को चेक कर लिया तो थर्ड को और करना पड़ जाएगा, तो आप थर्ड को चेक करो, अगर थर्ड फॉलो हो गया तो ये आंसर है, वरना ये आंसर है। थर्ड को चेक करना है, फर्स्ट को नहीं करना है इसमें। ठीक है, तो थर्ड को चेक कर लेते हैं हम लोग। Some lyrics are novels, some lyrics are novels, some novels are pencil, some novels are pencil. ठीक है, नो पेंसिल इज ऑथर, कोई भी पेंसिल ऑथर नहीं है, no pencil is author. Some authors are bag, कुछ ऑथर क्या है, बैग है। अब आ जाओ, some pencil can be bag, कुछ पेंसिल को उठा के यहाँ से इसको क्या बैग की इस वाले हिस्से में ले जा सकता हूँ? बिल्कुल ले जा सकता हूँ सर, कोई क्रॉस नहीं रोकेगा मुझे। अब क्यों नहीं रोक रहा है वो समझाने की जरूरत नहीं है, वो बेसिक वाले वीडियो में देखना है। ठीक है, तो ये भी फॉलो हो गया, सम वाला फॉलो हो गया। सब नोवल कैन बी ऑथर, क्या नोवल के कुछ हिस्से को, यानी यहाँ से मैंने ये हिस्सा उठा लिया और ऑथर के यहाँ ले जाऊंगा तो कोई रोकेगा मुझे? नहीं रोकेगा। नोवल का ये हिस्सा नहीं जाएगा लेकिन ये हिस्सा तो चला ही जाएगा। तो सर दोनों सही हो गए, थर्ड में सही हो गए सर। अगर थर्ड सही हो गया तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा? ये हो जाएगा। तो फर्स्ट भी सही होगा ही, फिर ऑप्शन इस हिसाब से सेट हुए हैं। ठीक है, लेकिन थर्ड नहीं होता सही तो ये ऑप्शन ए आ जाता आंसर। ठीक है, तो एक ही डायग्राम बनाना पड़ा। नेक्स्ट आ जाओ, ये तो करा दिया था मैंने। नेक्स्ट आ जाओ, ये लो। क्वेश्चन ने बोला है all keys being door is a possibility. सारे के सारे की क्या है, डोर हो जाइए। की और डोर में क्या है आप लोगों की, पॉजिटिव है, ऑल की पॉसिबिलिटी है। नो की इज लॉक, की और लॉक में नेगेटिव रिलेशन है भाई। आ जाओ देखते हैं क्या होगा। सबसे पहले नेगेटिव देखो, नेगेटिव रिलेशन यहाँ दिया नो रूम इज डोर। इन दोनों में तो नेगेटिव नहीं है कहीं, की और डोर में देखो, की और डोर में कहीं नेगेटिव रिलेशन है। यहाँ देखो भाई ऑप्शन थर्ड, ऑप्शन थर्ड में सारे के सारे पॉजिटिव है भाई। क्या जब सारे पॉजिटिव होंगे तो ये नेगेटिव सही हो सकता है? नहीं हो सकता सर, कैंसिल आउट, खत्म कहानी। थर्ड कैंसिल आउट होते हैं आपके सीधे दो ऑप्शन गए नीचे से, सीधे दो ऑप्शन गए। ठीक है, आ जाओ अब नेक्स्ट।
अब देखो ऑल कीज आर रूम, ये सारे के सारे देखो रूम और लॉक में नेगेटिव है, कोई दिक्कत नहीं है, तो कीज और डोर में नेगेटिव नहीं होना चाहिए। अरे पांचवें ऑप्शन में देखो सारे के सारे पॉजिटिव है, ये भी कैंसिल आउट हो गया, सारे पॉजिटिव होने के कारण पांचवा भी कैंसिल आउट हो गया। पहला और चौथा बचा है, दोनों में से कोई भी एक बना लो। लेकिन एक चीज और देख लो, क्या लॉक और की में कहीं पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं है? देख लो लॉक और की में कहीं पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं है, फर्स्ट और फोर्थ में लॉक और की नहीं है, कोई भी एक बना के देख लो। कौन सा आ रहा है आंसर भाई? डी आ रहा है क्या? तो नीचे से बना के देखना, मैंने तो पहले बोला हुआ है। ऑल कीज आर रूम, ये चौथा बना के देख रहा हूं। All keys are room, all rooms are lock, सारे के सारे रूम क्या है? लॉक है। सम लॉक्स आर डोर्स, एक सेकेंड कौन सा बना के देखना है मुझे, मैं भूल जाता हूँ ऊपर नीचे करते, चौथा बना के देखना है, सॉरी एक सेकंड रुकना भाई, चौथा बना के देखना है हमें। हाँ, ऑल कीज आर रूम्स, सारे के सारे की क्या है? रूम्स है। नो रूम इज लॉक, कोई भी रूम लॉक नहीं है। ऑल लॉक्स आर डोर्स, सारे के सारे लॉक्स क्या हैं? डोर हैं। सम डोर्स आर एयर्स, कुछ डोर क्या है? एयर्स। देखो भाई पहला क्या था? All keys being door is a possibility, सारे के सारे की को किसमें लेके आना है? सारे के सारे की को डोर में लेके आना है, पूरा की का सर्किल उठाना है और डोर के अंदर लाऊंगा। क्या ला सकता हूं बताओ? पूरा की का सर्किल उठा के डोर में ला सकता हूं क्या? ये क्रॉस लाने देगा क्या बताओ? अरे नालायक हो, देखो ऑल कीज आर रूम बना दिया, ऑल रूम्स आर लॉक बना दिया, ठीक है, नो रूम इज लॉक बना दिया, ऑल लॉक्स आर डोर बना दिया, ठीक है, सम डोर्स आर एयर बना दिया। अब इसने ये बोला है all keys being door is a possibility, सारे के सारे की को उठाओ और डोर के अंदर ले जाओ, क्या ले जा पाओगे? नहीं ले जा पाओगे, ठीक है। बताओ भाई ले जा पाओगे कि नहीं ले जा पाओगे? बताओ।
ले जा पाओगे क्या? ध्यान से समझो, देखो ये रूम है और लॉक, ये ऑल लॉक्स आर डोर्स, तो ये लॉक अंदर वाला है भाई, ठीक है। अब मुझे सारे रूम कीज उठा के डोर के अंदर ले जाना है, तो कुछ लोगों को लगेगा नहीं ले जा पाएँगे, यहाँ नहीं लेके जाना है, यहाँ जरूरी नहीं है आप यहीं लेके जाओ, इस एरिया में ले आऊँगा बताओ, की को उठा के, इस की को उठा के इस एरिया में ले आऊँगा बताओ, कोई रोकेगा मुझे? कोई नहीं रोकेगा। ये क्रॉस तो इसमें जाने से रोक सकता है, तो ले आऊँगा मैं। तो पहला तो सही हो गया possibility. No key is lock, key के पूरे सर्किल और लॉक के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन है क्या? दिख रहा है देखो, की का पूरा सर्किल, लॉक का पूरा सर्किल, क्रॉस रिलेशन है, दोनों सही हो गए, तो ऑप्शन डी ही आंसर होगा। ठीक है, मैंने एल और डी ऊपर नीचे लिख दिया था आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरे बताओ समझ में आ रहा है इन सबको? सर आप अल्फाबेट्स को अंदर लिखा करो, ठीक है लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो आज मैं ट्रेवलिंग किया हुआ हूँ थोड़ा सा, तो मेरी नज़रें ऊपर नीचे हो जाती है, थर्ड करते करते फोर्थ में चला जाता हूँ मैं, कोई बात नहीं, थोड़ा सा आपको पता ही है उस चीज़ का। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट आ जाओ। देखो सब कुछ कर चुके हैं, आपको समझ में आ चुका है। नो वाइट इज ब्लैक, कोई भी वाइट ब्लैक नहीं, ठीक है। तो वाइट का जो पूरा सर्किल है, वाइट के पूरे सर्किल का ब्लैक के पूरे सर्किल के साथ में क्रॉस रिलेशन है, नहीं या नेगेटिव रिलेशन लिख सकता हूं मैं वाइट और ब्लैक में। सम रेड आर ब्लैक्स, ब्लैक और रेड में कुछ कॉमन है भाई, ब्लैक और रेड में पॉजिटिव है। आ जाओ, ऑप्शन नीचे दिए हुए हैं क्या? हाँ नीचे दिए हुए हैं, पहले चेक कर लेते हैं। चेक करो इन दोनों में कहीं नेगेटिव तो नहीं है, ब्लैक और रेड में, ठीक है, ब्लैक और रेड में कोई नेगेटिव नहीं है, ठीक है। ब्लैक और रेड में देखो यहाँ नेगेटिव दिख गया, ऑप्शन कैंसिल आउट सेकंड वाला। ब्लैक और रेड में यहाँ नेगेटिव दिख गया, ये भी ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। आपका सेकंड और फोर्थ कैंसिल आउट हो चुका है, तो देखते हैं सेकंड और फोर्थ कैंसिल आउट हो चुका है और दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। आगे आ जाओ, व्हाइट और ब्लैक में कहीं पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं दिया कहीं ना कहीं, देखो व्हाइट और ब्लैक में, ठीक है, व्हाइट और ब्लैक में देखा मैंने, व्हाइट और ब्लैक में कहीं पॉजिटिव रिलेशन तो नहीं दिया है, नहीं दिया है, ठीक है, ओके। अब इस हिसाब से हमारा पास में ऑप्शन बच गए एक, तीन और पांच। अब ऑप्शंस में आ जाओ, ये एक है, ये तीन है, ये पाँच है, ठीक है। अब मैं बताऊँ किसको चेक करूँ, मैं तीन को चेक कर लेता हूँ। अगर तीन मेरा गलत हो गया, तीन मेरा गलत हो गया तो सीधा सीधा ही मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर तीन मेरा गलत हो गया तो सीधा सीधे दो ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाएँगे। सीधे सीधे एक को चेक करूँगा तो फिर तीन को फिर करना पड़ जाएगा, तो तीन को करके देख लेता हूँ, ठीक है। तो तीसरे को चेक कर लेता हूँ, थोड़ा सा इधर दबा देता हूँ इसको सर वो बनाने के लिए। ऑल वाइट आर पिंक्स, सारे के सारे वाइट के हैं, पिंक। आप अपना भी दिमाग लगा सकते हो, कुछ और भी बना सकते हो। All whites are pink, no pink is black, कोई भी पिंक ब्लैक नहीं है, no pink is black. Some blacks are reds, some blacks are red. देखो no white is black, white के पूरे सर्किल और ब्लैक के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन होना चाहिए। व्हाइट के पूरे सर्किल और ब्लैक के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन है, दिख रहा है, सही है। सम रेड्स आर ब्लैक, क्या रेड और ब्लैक में कुछ कॉमन है? रेड और ब्लैक में भी देखो ये रहा कॉमन यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, रेड और ब्लैक में भी कॉमन दिख रहा है, तो ये तो सही हो गया। तीसरा यहाँ पे क्या हो गया, फॉलो हो गया। तीसरा फॉलो होते ही आपका ये वाला ऑप्शन तो कैंसिल आउट ही हो। अब आपको फर्स्ट और फिफ्थ में से कोई भी एक चेक कर, कर लो, फिफ्थ चेक करके देख लेता हूँ। ऑल वाइट्स आर पिंक, थोड़ा सा ऊपर करता हूँ इसको। All whites are pink, no pink is red, all black are red, ठीक है। देख लो भाई क्या था पहला स्टेटमेंट अपना, no white is black, white के पूरे सर्किल और ब्लैक के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन दिख रहा है हमें, देखते हैं। Some reds are black, red और ब्लैक में कुछ कॉमन है, पूरा का पूरा ब्लैक ही कॉमन है, तो फॉलो करके आए तो पांचवा भी सही हो गया। तो यानी कि आपका तीसरा और पांचवा दोनों के दोनों सही, ऑप्शन ई आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन ई आपका करेक्ट आंसर है। कोई स्टूडेंट अगर डायरेक्ट नीचे से पांचवे से चलता तो सीधा सीधा यही आंसर हो जाता। तो मैं तो बोलता हूँ कि लास्ट से चलो और भी बेटर रहेगा, ठीक है। अब बताओ कितने लोग ऐसे हैं जो Reverse Syllogism कर लेंगे? आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो Reverse Syllogism एकदम ओके, जिनको समझ आ गया कि सर अब हम एग्जाम में धुआँ धुआँ कर देंगे इस टॉपिक का? बताओ भाई कितने लोग हैं?
ओनली ए फ्यू वाले अभी तक तो मुझे किसी सीट में देखने को नहीं मिले। अगर आप चाहते हो तो मैं खुद से क्वेश्चन फ्रेम करके आपको बता दूंगा किसी क्लास में आगे। अगर ओनली फ्यू ये सब अगर रिवर्स में आएगा तो मैं आपको क्या करूंगा, खुद से ही क्वेश्चन बनाने पड़ेंगे, क्योंकि अभी कहीं पर भी वो क्वेश्चंस अवेलेबल नहीं है। ठीक है, अगर आपके पास है तो आप अपना Vardaan2.0 वाला जो वो है ना एक ग्रुप, उसमें डाल दीजिएगा, मैं वो भी सॉल्व करा दूंगा। आज की क्लास में थोड़ी एनर्जी डाउन थी, ठीक है, वरना और भी ज़बरदस्त तरीके से और भी धांसू तरीके से पढ़ते हैं हम लोग। देखो 651 लाइक्स ही हुए हैं, तो 1000 का तो हम मिनिमम टारगेट रखते हैं। तो जो भी लोग अब तक क्लास में रुके हुए हैं तो एक बार सेशन को लाइक कर सकते हो, ठीक है, ताकि सबको भी पता लगे कि भाई अच्छे सेशंस हो रहे हैं यहाँ पे, यूट्यूब को भी पता लगे कि भाई अच्छा सेशन हो रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यूट्यूब पहुँचाएगा अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे तो। मेन मुद्दा ये। सर पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी? अरे भाई मेरे पास मेरा दूसरा मोबाइल नहीं है, वरना मैं दिखाता आपको एंड्रॉयड वाला। एक एप्लीकेशन है हमारी Bankers Point 2.0 ऐप, उसमें जाओगे ना तो आपको ऊपर एक बैनर मिलेगा, नीचे ऐसे बॉक्सेज मिलेंगे ऐसे ऐसे करके। उस बॉक्स में एक में लिखा होगा इंपॉर्टेंट पीडीएफ, दूसरे तीसरे नंबर का बॉक्स है, उस पर क्लिक करोगे तो अंदर जाने के बाद में ऐसे बॉक्सेस बने होंगे। उस एक बॉक्स के अंदर लिखा होगा Vardaan2.0, उसके अंदर जाओगे मिल जाएंगे आपको। ठीक है सर, सबको पता लग जाएगा तो हम उनसे अलग कैसे रहेंगे। अच्छा जी, तो मतलब पढ़ाऊंगी नहीं फिर मैं सबको, आपको ही पढ़ा दूं अकेले को। ठीक है, अब देखो इसके कुछ क्वेश्चंस ये आ रहे हैं, ये मैं सारे के सारे, ये रिपीट हो गया, देखो क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन रिपीट कर दिए टाइपर ने जो भी था वो, ठीक है। ये एक क्वेश्चन और बचा था, ये रिपीट हो गया। अब देखो उसके क्वेश्चन सारे खत्म हो चुके हैं। अब syllogism के जो बेसिक वाले प्री के क्वेश्चंस थे ना, उनकी कुछ की प्रैक्टिस रह गई थी लास्ट क्लास में, याद है सबको? उसमें कुछ प्रैक्टिस रह गई थी ना, तो वो प्रैक्टिस कर लें। Reverse syllogism का कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ा दिया है आपको। सर इसमें आइदर और आता है क्या? कैसे आ जाएगा? वो तो कॉन्क्लूजन से आपको स्टेटमेंट पूछ रहा है, तो उसमें आइदर और का कोई लो, आइदर और नाइदर नोर का कोई लॉजिक नहीं, आपको स्टेटमेंट पता करना है कौन से से ये बन सकता है। ठीक है, कितने लोगों को याद है, कितने लोग लास्ट क्लास में थे जब मैं 3 घंटे की क्लास पूरी हो गई थी, सारा कॉन्सेप्ट पढ़ाते पढ़ाते ये प्रैक्टिस के क्वेश्चन रह गए थे, और उस दिन शायद ये वाइट वाइट दिख रहे थे, साफ नहीं दिख रहे थे। मैं जयपुर स्टूडियो में था उस दिन, उस वजह से थोड़ा सा क्लियरिटी भी नहीं थी। सारे के सारे बना लिए सबने, हैं? अरे सबने बना लिए सारे?
सबने बना लिए? कितने लोगों के सारे क्वेश्चन बन गए? किस, किस कुछ कुछ को तो पीडीएफ ही नहीं मिली होगी सर, पीडीएफ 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 नहीं मिली होगी, है ना? अच्छा हाँ जी ठीक है। तो मैं ऐसा करता हूँ, इसमें ओनली फ्यू वाले सारे करा देता हूँ, बाकी मैं आपके आपके बन चुके हैं मैं ये मान लेता हूँ। ओनली फ्यू वाले सारे बना देता हूँ मैं, ठीक है। जो भी प्रैक्टिस के क्वेश्चन है उसमें जो भी ओनली फ्यू वाले आएंगे वो मैं बना दूंगा। हाँ कुछ कुछ ये भी बनाऊंगा मैं, एक दो, अरे बीच में प्रैक्टिस, ये देखो कुछ ये भी बचे हुए हैं स्टेटमेंट वाले, तो ये आप कर लोगे। अब इसमें एक चीज़ आप थोड़ी थोड़ी चीज़ें मैं बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है फ्यू ओवर्स आर गुड, ये ऐसे लिखा हुआ है, तो कुछ लोग इसको ओनली फ्यू समझ लेंगे, भैया ओनली फ्यू नहीं है, ये सम ही है, चाहे ये इसको सम ओवर्स आर गुड लिख दे या फ्यू लिख दे। अगर इसको लिखता only a few overs are good, तब अपन इसको ओनली फ्यू में मानते हैं। फ्यू के साथ ओनली आता है तभी ओनली वाला कॉन्सेप्ट लगाना है, फ्यू अकेला है तब मत लगा देना। फ्यू अगर अकेला आता है तो सम ही होता है, और आजकल एग्जामिनर कर रहा है ऐसा आपसे माइनर मिस्टेक करवाने के लिए, आपसे माइनर मिस्टेक कराने के लिए एग्जामिनर क्या करता है, एग्जाम में फ्यू डाल देता है, आप इसको ओनली फ्यू समझ जाते हो। भाई साफ साफ लिखा है फ्यू है तो मतलब सम ही है, वो सम की तरह ट्रीट करो इसको। यहां सम आ जाएगा और फ्यू आ जाएगा, कोई फर्क नहीं है, ये सम ही है, ठीक है। अरे समझ गए ना, ठीक है। और कई बार ऐसा भी लिखा हुआ आ जाता है ten percent A R B, तो इसका मतलब यही है कुछ ए बी है तो ये भी सम ही है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ये सब कर लोगे अब आप लोग, मुझे पता है आपका, ये सब होमवर्क है आपके लिए। हाँ ये तीन क्वेश्चन होमवर्क है, एक ये वाला क्वेश्चन होमवर्क है, आपको शीट में मिलेगा ये, जब आपको क्लास नोट्स मिलेंगे तब मिलेगा। एक दो तीन क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क दे दिए हैं Reverse Syllogism के। अब आ जाते हैं प्रैक्टिस वाले क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है। तो भाई ये प्रैक्टिस वाले क्वेश्चंस लगभग सारे स्टूडेंट्स ने निकाल लिए हैं। अब मैं आपको ये कराना इसलिए चाहता हूँ, मैं बताता हूँ। देखो क्लर्क में मेरिट कितनी जाती है भाई, कमेंट करके बताना अपने अपने स्टेट की, ibps rrb clerk में। अरे कितनी मेरिट जाती है बताओ ibps rrb clerk में कितनी मेरिट जाती है? प्रैक्टिस क्वेश्चन ऐप पे हैं भाई, वहां पे पीडीएफ अपलोड हो रही हैं।
कितने मेरिट जाती है सर जी? 80 में से 75 प्लस भी चली जाती है 80 में से। तो सर हमें तो सेकंडों में क्वेश्चन होने चाहिए। अब दिखाता हूँ मैं ibps rrb clerk में कैसे क्वेश्चन आते हैं और आप 5 सेकंड में कर, ये क्वेश्चन आ गया ibps rrb clerk में, ऐसे कर दोगे आप। सम बॉयज आर गर्ल आपने बनाया, some boys are girl, some student are boys, some student are boys बनाया लो। ऑल गर्ल्स आर स्टूडेंट, क्या गर्ल्स का पूरा सर्किल स्टूडेंट में नहीं है? गलत। सम स्टूडेंट्स आर गर्ल्स, ठीक है, स्टूडेंट और गर्ल में कुछ कॉमन है? सर नहीं है, ठीक है। एलिमेंट सेम सेम दिखे मुझे, एलिमेंट सेम दिखे तो मैंने आइदर और का भी सोचा दिमाग में। आइदर और में क्या होता है, दोनों गलत होने चाहिए, एक पॉजिटिव नेगेटिव होना चाहिए, लेकिन दोनों के दोनों ही पॉजिटिव है तो आइदर और तो होना नहीं है, तो नाइदर नोर आंसर हो गया ऑप्शन 4, खत्म कहानी। ऑप्शन 5 भी एक होता है नन ऑफ दीज। ये ऐसे क्वेश्चन आ, आ जाते हैं, तो बताओ मेरिट क्यों नहीं जाएगी 75 प्लस। नेक्स्ट देखना, ये देखो, ये देखो, सम कॉइन्स आर नोट्स, ये coin notes, some notes are bill, no coin is bill. क्या कॉइन के पूरे सर्किल और बेल बिल के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन है? नहीं है sir. All notes being coin is a possibility, सारे के सारे नोट्स को उठा के बिल, सारे के सारे नोट्स को उठा के किसमें डालना है? कॉइन में डालना है। कॉइन में डाल दूँगा, कोई रोकेगा मुझे? कोई नहीं रोकेगा, सही। ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज। ऐसे होते हैं सेकंडों में क्वेश्चन, और आप लोग खुद आंसर कर रहे हो, कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट। ये तो होमवर्क है आपके लिए, हाँ ये वाला आ जाओ। ये देखना, चार कंक्लूजन दिए, मान लो पीओ में ऐसा क्वेश्चन आ गया तो क्या कर लोगे? पी-, फिर भी आप देखो सेकंडों में निकाल दोगे, चार कंक्लूजन तो भी निकाल। नो वॉच इज सेल, ये वॉच है सेल है, कितना सेकंड में लगेगा इसको बनाने में? ऑल सेल्स आर, सारे के सारे सेल्स क्या है, ये जो भी लिखा हुआ है पेंडुलम है, येलो। नो वॉच इज पेंडुलम, क्या वॉच के पूरे सर्किल और पेंडुलम के पूरे सर्किल के बीच क्रॉस रिलेशन है? नहीं है सर, अंदर वाले के साथ ये क्रॉस रिलेशन, ठीक है ना, ये सी ये वाला है, ठीक है, तो गलत। नो पेंडुलम इज वॉच, क्या पेंडुलम के पूरे सर्किल का वॉच के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है? एक ही बात है वो, तो ये भी cancel. Some pendulums are sales, क्या पेंडुलम्स और सेल्स में कुछ कॉमन है? पूरा ही कॉमन है, तो ये सही हो गया। ऑल पेंडुलम्स आर सेल्स, क्या पूरा पेंडुलम सेल के अंदर है? नहीं है सर, गलत। ओनली थर्ड, आप खुद निकाल रहे हो सारी की सारी चीजें।
अब बताओ मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है ना, 75 प्लस आएंगे कि नहीं आएंगे? जो मैंने डाला था आरआरबी में कि 75 प्लस लेके आने हैं हमें, ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो गलत करोगे, पाँच पाँच सेकंड में आंसर करोगे तुम लोग। ये तो मुझे बनाने में, आपको बोलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। जब मैं खुद ही मुझे आंसर टिक करना होगा, ठीक है, तब कुछ भी हो जाएगा, ठीक है। अब देखो एक ये एक और करा देता हूँ मैं, ये आपका Reverse syllogism का एक क्वेश्चन और कराता हूँ, ठीक है। कई बार क्या होता है, आपको मैंने अभी तक जो क्वेश्चन कराए थे उसमें दो दो ही स्टेट कंक्लूजन दो दो ही थे, यहाँ पे चार कंक्लूजन आ गए। अब आप ऐसे बोलोगे सर चार कंक्लूजन आ गए, ये क्वेश्चन तो हार्ड हो गया होगा। अरे बेवकूफ, हार्ड नहीं हुआ, ये क्वेश्चन और आसान हो गया मेरे लिए, क्योंकि मुझे ऑप्शन एलिमिनेट करने के लिए चार चीजें मिल गई हैं, चार चीजों से ऑप्शन एलिमिनेट करूंगा मैं, ठीक है। देखना ध्यान से समझना। Some one are two is a possibility, ठीक है। वन और टू में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है पॉसिबिलिटी का। Some three are four, three का फोर के साथ में क्या है, पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। Some three are one, three और वन का पॉजिटिव रिलेशन है, ऐसे बना दो आपस के अंदर, जिसके बीच में लाइन है ना उन उनका आपस में रिलेशन है, ठीक है। सम फोर आर फाइव, ये फोर था, इसका फाइव के साथ में पॉजिटिव रिलेशन। इससे चीजें आसान और हो जाएंगी। आपको लगेगा सर ये हार्ड हो गया, इससे चीजें आसान और हो जाएंगी। कैसे आसान होगी, ध्यान से समझना। देखो आप देखो नो फाइव आर वन, तो फाइव और वन में तो वैसे पॉजिटिव रिलेशन नहीं है, नेगेटिव वाले देखो बस। No two are five, two और फाइव में देखो, टू और फाइव में तो कुछ है ही नहीं। No five are one, five और वन में भी नहीं है नेगेटिव का रिलेशन। इधर देखो, इधर सारे ये पॉजिटिव पॉजिटिव है। नो वन इज फोर, ठीक है, तो ये भी नेगेटिव कुछ फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। ये भी सारे पॉजिटिव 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 है, ठीक है। नो फोर इज थ्री, देखो नो फोर इज थ्री, फोर और थ्री में तो पॉजिटिव रिलेशन है, तो एक ऑप्शन तो ये कैंसिल आउट हो गया, चार नंबर, चार नंबर कैंसिल आउट होता है, दूसरा और तीसरा गया है, ठीक है। नन फॉलोज भी हो सकता है, तो चेक कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे दो ऑप्शन, यहाँ एक ऑप्शन मेरा यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, चार नंबर वाला। अब ध्यान से समझना एक चीज को, जब भी मैं आपको बोल रहा हूं कि नेगेटिव नेगेटिव वाले हैं तो नेगेटिव को हटाओ सब। जब भी ऐसा ऑप्शन आ जाए नेगेटिव को हटाओ, जब भी ज्यादा ऑप्शन हो तब नेगेटिव को हटाओ सब में से। इसको भी नेगेटिव में से हटा दिया, नेगेटिव में से हटा दिया। अब जो पॉसिबिलिटी है ना सम वाली, उसको तो छोड़ दो, उसको भूल जाओ।
पॉसिबिलिटी को छोड़ के जो जो दिया हुआ है, ध्यान से समझना कैसे क्वेश्चन, एक तो वैसे हो गया पॉसिबिलिटी को छोड़ के जो जो दिया हुआ है, उसमें एक चीज देखना आप लोग कि three four one five, one three four five, तो नेगेटिव हटाने के बाद में वो होना चाहिए, वन थ्री फोर फाइव होना चाहिए। तो यहाँ पे वन है, थ्री नहीं है, थ्री है, फोर है, फाइव है, तो पहला हो सकता है, ठीक है। वन है, थ्री है, फोर है, फाइव और फाइव है ही नहीं, नेगेटिव हटाने के बाद में कैंसिल आउट, दूसरा वाला, ठीक है। तो दूसरा वाला तो वैसे कैंसिल आउट हो गया था, फर्स्ट और थर्ड ही बचा था, इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। इसमें कुछ नेगेटिव है नहीं, तो थर्ड और फिफ्थ को आप लोगों को यहाँ पे चेक कर लीजिएगा, तो हम चेक करके बता देंगे कौन सा होगा, ठीक है। फिफ्थ को तो करना ही नहीं है, थर्ड को चेक करना है बस, एक को, एक ही बनाना है डायग्राम आपको थर्ड, ठीक है। ओके आ जाओ, तो इससे ज़्यादा आ जाते हैं उससे कंफ्यूज नहीं होना है, उससे तो आसानी और होती है हमारे, ठीक है। ये देखो कैसा इजी सा क्वेश्चन आया था, no grasshopper is an insect, ये लो जी और आई में नेगेटिव रिलेशन है भाई। नो इंसेक्ट इज बग, ये लो जी, ऑल बग आर moths, लो some bugs may be grasshopper, some mugs, some bugs sorry, ठीक है। क्या कुछ बग्स को यहाँ से थोड़े से बग्स को उठा के इसमें ले जा सकता हूँ? कोई नहीं रोकेगा भाई, ले जा सकता हूँ, सही है। All moths being insect is a possibility, इस एम को उठाना है यहाँ पे पूरे को पूरे को, और किसमें लेके जाता है? इंसेक्ट में। क्या इस पूरे को उठा के इंसेक्ट में ले जा सकता हूँ? नहीं, ये वाला हिस्सा नहीं जाएगा इंसेक्ट में, तो ये गलत हो गया। बग और ग्रास ऊपर के पूरे पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन होना चाहिए। बग ये रहा, ये रहा, ये इन दोनों के बीच में पूरे पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन है? नहीं है सर, गलत। लेकिन आइदर और भी दे रखा है इसके अंदर, आइदर फर्स्ट और थर्ड में दे रखा है, ठीक है। तो ये तो पॉसिबिलिटी है ना, तो ओनली फर्स्ट ही बोलेंगे हम लोग, पॉसिबिलिटी और इसमें आइदर और नहीं लगे, ठीक है, ओनली सी। तो इस तरीके से आप लोग ये सारे क्वेश्चंस कर सकते हो। मैं आपको ओनली फ्यू वाले करा देता हूँ बस, बाकी तो आप बहुत समझदार हो, सब कर लोगे। देखो यहाँ पे ये दिया हुआ है, देखो a few daughters are not mothers, तो कई लोग उसको ओनली मान लेंगे, ओनली नहीं मानना है, ये सब नोट ही है, ये सम ही है, तो आगे नोट है तो ये सम नोट ही है, ओनली नहीं है ये, ठीक है।
हाँ ये दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है एवरी फिश आर डीर, ठीक है। तो आप एक चीज बताओ, एवरी का मतलब भी ऑल ही होता है, सारे के सारे फिश दिया तो ऑल में ही बनाना है। Not a single shark is fish, तो नॉट ए सिंगल भी नो ही है ये भी, तो इन वर्ड्स में कंफ्यूज नहीं होना, इसलिए मैंने ऐसे क्वेश्चन लिए थे, बाकी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ सबसे कुछ। सेम टू सेम देखो, नॉट ए सिंगल एवरी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। कहीं पे आपको एटलीस्ट सम लिखा हुआ मिल जाए तो वो भी सम ही है, इस पूरे को सम की तरह ही ट्रीट करना है आपको, वो मैंने सिखाया। तो वर्ड्स का खेल हो सकता है इधर उधर का, हाँ ये मैं बता देता हूँ। ओनली फ्यू का एक क्वेश्चन बता देता हूँ, बाकी होमवर्क सर थक गए तुम लोग, मैं इतना ट्रेवल करके आया हूँ, मैं ही नहीं थका हूँ, पर तुम लोगों को ज़्यादा कॉन्फिडेंस हो गया है ना थोड़ा सा इसमें, इसमें syllogism में। Only a few boy is girl, ये एक बता देता हूँ बस, ठीक है। ओनली ए फ्यू बॉय बोला है, ठीक है, ये बॉय है ये गर्ल है, तो इन दोनों में नेगेटिव रिलेशन भी होगा, जैसा कि मैंने सिखाया था आपको बेसिक वाले में। सम गर्ल्स आर मेन, कुछ गर्ल्स क्या है, मैन है। Only a few man is women, कुछ मैन ऐसे हैं जो वुमेन होंगे, और इन दोनों में थोड़ा सा नेगेटिव भी होगा क्योंकि ओनली अ फ्यू बोला है। फिर बोला नो वुमन इज किड, कोई भी वुमन क्या नहीं है, किड नहीं है। ये लो आ जाओ आप अपना इस पे। Some girls is not boy is a possibility, कुछ गर्ल बॉय नहीं है, क्या ये पॉसिबिलिटी है, ठीक है, कुछ गर्ल बॉय नहीं है। तो आप इसको पहले नॉर्मल सेंटेंस चेक करो, क्या गर्ल्स का क्या थोड़ा सा हिस्सा ऐसा है, गर्ल्स का क्या थोड़ा सा हिस्सा ऐसा है जिसका पूरे बॉय के सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन नहीं है सर, नहीं है। तो नॉर्मल स्टेटमेंट तो ट्रू नहीं है, पहला step one normal statement true नहीं है, तो पॉसिबिलिटी चेक कर सकते हैं, क्या थोड़े से गर्ल बॉय से अलग दिख रहे हैं, तो बताओ ये वाले गर्ल बॉय से अलग हैं कि नहीं है, है तो ये सही हो गया दिख रहा है। लेकिन अगर मैं ये ऐसा कर दूं, इस गर्ल की जगह बॉय कर दूं मैं, और इस बॉय की जगह गर्ल कर दूं, तब पूरी दुनिया बदल जाएगी। तब इसका नॉर्मल स्टेटमेंट सही हो जाएगा कि थोड़े से बॉय का गर्ल के पूरे सर्किल के साथ में क्रॉस रिलेशन सही है। इसका मतलब इसका normal statement some boys are not girl सही है, ट्रू है, तो पॉसिबिलिटी गलत। तो क्या हो जाएगा, पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। समझ गए? अगर इसको उल्टा कर देंगे तो पॉसिबिलिटी गलत हो जाएगी क्योंकि स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा। Some woman is not man, ठीक है, क्या वुमन के थोड़े से हिस्से का मैन के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है? नहीं है सर, गलत है। लेकिन अगर इसको मैन कर दूं और इसको वुमन कर दूं, अब बताओ क्या मैन के छोटे से हिस्से का वुमन के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है, तब ये सही हो जाएगा। लेकिन जो हमारा दिया हुआ है उसमें ये क्या है, गलत है। Some kid being girl is a possibility, कुछ किड क्या हो जाए, गर्ल हो जाए, क्या ये पॉसिबिलिटी है? ये थोड़े से किड को उठा के अगर मैं गर्ल्स में जाऊँ कौन रोकेगा, कोई क्रॉस नहीं रोक सकता मुझे, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो आपका फर्स्ट और थर्ड फॉलो करेगा, ऑप्शन डी। तो इस तरीके से ओनली ए फ्यू का आप लोग कर सकते हो। सर इसके बाद एक और मैराथन ले लीजिएगा, कोई और टॉपिक की मैराथन भी लेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। तो ये बाकी मैं आप लोगों को क्या दे रहा हूँ, होमवर्क दे रहा हूँ। एक ये क्वेश्चन और कराऊंगा मैं, बाकी होमवर्क दूंगा, क्योंकि फिर हर टाइप का क्वेश्चन हो चुका है वैसे तो क्लास में ही, फिर भी एक एक क्वेश्चन बताऊंगा। ओनली इसमें आया है, ओनली रूम इज फ्लोर, तो इसको कैसे बनाएंगे, ऑल फ्लोर बनाएंगे, ऑल फ्लोर आर रूम, ऐसे ही बताया था मैंने, उल्टा ऑल में बनाएंगे इसको और इस पे ऐसे कर देंगे ओनली का। इसका मतलब क्या है, इस फ्लोर का सबके साथ नेगेटिव रिलेशन है, ना ये फ्लोर कहीं जाएगा ना आएगा। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के एग्जाम से, एग्जाम्पल से मैंने समझाया था, ठीक है। फिर आगे क्वेश्चन ने बोला है नो बालकनी इज रूम, कोई भी बालकनी रूम नहीं है, कोई भी बालकनी रूम नहीं है, ठीक है। ऑल विंडो इज बालकनी, सारी की सारी विंडो क्या है, balcony. Some door is window, some door is window बना दिया। अब आ जाओ फटाफट देखो, नो बालकनी इज डोर, कोई भी बालकनी क्या नहीं है, डोर नहीं है। क्या बालकनी के पूरे सर्किल और डोर के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन है? नहीं है सर, तो गलत हो गया कहानी, ठीक है। नो फ्लोर इज बालकनी, क्या फ्लोर के पूरे सर्किल बालकनी के पूरे सर्किल के बीच में क्रॉस रिलेशन है? बिल्कुल क्रॉस रिलेशन है, देखो पूरे पूरे सर्किल में नहीं होता ना ये क्रॉस रिलेशन तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फ्लोर का तो सबके साथ में, इसको छोड़ के सबके साथ में नेगेटिव रिलेशन होगा, तो ये तो वैसे ही सही है। Some window being room is a possibility, कुछ विंडो को बताओ आप रूम में ले जा सकते हो? नहीं ले जा सकते, क्रॉस जाने ही नहीं देगा, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है। तो ओनली सेकंड फॉलोज। अगर मैं यहां पे एक चीज और बोल दूं आपको, नो डोर इज, ये कंक्लूजन इज फ्लोर, तो क्या ये सही होगा? डोर के पूरे सर्किल और फ्लोर के पूरे सर्किल में तो क्रॉस रिलेशन नहीं दिख रहा मुझे, लेकिन फिर भी ये सही होगा। क्यों होगा? क्योंकि सर ओनली का केस है, इसका सबके साथ में नेगेटिव रिलेशन होगा, ठीक है। हाँ चलो, अब बाकी सारे क्वेश्चंस आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए सीट में मिल जाएंगे, या क्लास नोट्स ऐसा का ऐसा आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो आज की क्लास थोड़ी जल्दी हो गई क्योंकि syllogism आपने बड़ा फास्ट फास्ट पढ़ लिया, क्योंकि एक तीन घंटे की क्लास ऑलरेडी इसकी हो चुकी थी। आज की क्लास में प्लान ये था कि कोडेड इनइक्वलिटी और ये वाला syllogism का जो रिवर्स वाला के कॉन्सेप्ट है मैं अच्छे से बताऊंगा। सर ईच और मोस्टली क्या होता है? ईच ऑल होता है और मोस्टली सम होता है, ठीक है भाई प्राची, ठीक है भाई। कुछ क्वेश्चंस अगर रह जाते हैं किसी भी टॉपिक में तो आप Vardaan2.0 वाले उसमें, और मैं आपका एक जूम सेशन लूंगा। जूम सेशन कितने लोग करना चाहते हैं?
जूम सेशन कितने लोग करना चाहते हैं? ठीक है, तो जूम सेशंस में आप लोगों को लूँगा, उसमें आप लोग मुझे बता सकते हैं। क्या हो रहा है, बोल रहे हैं लास्ट क्वेश्चन मिस्टेक, क्या हो गया भाई मिस्टेक? सर कोडेड syllogism भी तो आते हैं, कोडेड syllogism फिर कभी पढ़ा देंगे, ठीक है। रिवर्स पढ़ा है अभी मैंने, कोडेड में तो क्या है, कोड आप कर लो। अभी कोडेड syllogism के भी दो तीन क्वेश्चन डाल देता अगर मुझे पता होता कि भी दो घंटे में क्लास खत्म हो जाएगी, ठीक है। कोडेड syllogism चलो बाकी रहा, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, देखो टीचर और स्टूडेंट के बीच में वार्तालाप होना बहुत ज़रूरी है, कन्वर्सेशन होना बहुत ज़रूरी है, ताकि चीज़ें। अब हम लोग क्या करेंगे, जैसे अभी पढ़ते जा रहे हैं हम लोग, अच्छा पढ़ रहे हैं। अब मैं आपका कभी-कभी जूम सेशन लगाऊंगा, इस सैटरडे संडे मुझे समय ही नहीं मिल पाया किसी ज़रूरी काम की वजह से, वरना मैं जूम सेशन लेता, ठीक है। जूम सेशन में क्या होगा, हज़ार सीटें ओपन करूंगा मैं, हज़ार लोग एक साथ उसमें आ सकते हैं, ठीक है। अब जब आप जूम सेशन या फिर आपका गूगल मीट अपन देख लेंगे, जो भी प्लेटफॉर्म होगा उसके ऊपर मैं आपको कनेक्ट कर लूँगा सबको साथ में। वहाँ हम टू वे कन्वर्सेशन करेंगे आराम से, लिमिटेड स्टूडेंट्स होंगे, अच्छे से बातचीत होगी। तो वहाँ आपकी हर एक प्रॉब्लम का समाधान करूँगा, जैसे मुझसे कोई चीज़ छूट गई, कुछ ऐसी चीज़ें जो आप समझ नहीं पा रहे हो, दोबारा पढ़नी है, वो सब करेंगे अपन लोग। ये एक पेड बैच की तरह चलेगा जो कि मैं आपको फ्री दे रहा हूँ, इसलिए इसमें हर चीज़ का समाधान किया जाएगा आपसे बात करके, ठीक है। अभी जल्दी ही आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी टेलीग्राम चैनल के ऊपर, जब टेलीग्राम के ऊपर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, और व्हाट्सअप का समाधान चल रहा है अभी, जैसे ही वो हो जाएगा तो वो चीज़ भी दे दी जाएगी, ठीक है। पजल शेड्यूल देखो ना आप, देखो मैं शेड्यूल अपलोड करता हूँ, पजल वजल का भी समाधान बताता हूँ मैं आपको। देखो एक बार रुको, शेड्यूल बताता हूँ मैं आपको। कुछ लोग पजल वजल ये सब करते रहते हैं तो मुझे थोड़ा बताना। अच्छा एक तो पीडीएफ देख लो कहाँ आएगी, जिन लोगों का पीडीएफ का डाउट है ना फिर क्लियर कर देता हूँ इस सेशन में। Bankers point two point zero application download करनी है, ये वाली एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पे मिलेगी, Bankers Point two point zero, two point zero लिखना है। उसमें ऐप ऐसे खुलेगा, उसमें ये एवरी प्रैक्टिस वाला जो सेक्शन है ना उसमें जाना है आपको। उसमें जाओगे तो ये Vardaan two point zero P D F दिखेगा आपको, इसमें सारी पीडीएफ मिल जाएंगी आप लोगों को, ठीक है। उसके बाद में पीछे जाओ, ये पूरा आपका शेड्यूल है, ये हमारा ग्यारह तारीख से क्लास जो चली थी, ठीक है। तो ये चल रहा है अपना, ये हो गया, ये हो गया, ये भी हो गया आपका। कल से अपन मैथ्स का स्पीड, वैदिक मैथ्स वगैरह ये सब चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद में देखो आपका सिटिंग अरेंजमेंट बाईस तारीख को चालू हो जाएगा, ठीक है, बाईस तारीख को चालू हो जाएगा सिटिंग अरेंजमेंट, ठीक है। ये प्री का चलेगा, लीनियर, सर्कुलर, उसके बाद में देखो फिर आगे जाओगे तो फ्लोर, फ्लोर, फ्लैट, ये सब आ जाएगा, देख, ठीक है, बीच बीच के अंदर ये सिटिंग अरेंजमेंट चलता रहेगा। फिर आपका डीआई आ जाएगा प्री का, फिर आपकी ये पजल आ जाएंगी, कैटेगरी बेस, बॉक्स बेस, ये सब बीच बीच में इनके सेशंस लगे हैं तीन तीन घंटे के। फिर आगे चलो, यहाँ आप जाओगे तो देखो पहले प्री की क्लासेस सिटिंग अरेंजमेंट की हो गई थी, यहाँ देखो ये मेंस की क्लास होंगी, फिर सिटिंग अरेंजमेंट मेंस लेवल का हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। मेंस लेवल का सिटिंग अरेंजमेंट यहाँ क्यों डाला, क्योंकि डायरेक्शन, ब्लड रिलेशन वो सब मिक्स हो जाएगा उसमें, तो पहले वो पढ़ाना जरूरी है, इसलिए इसको पहले डाल दिया, इनको मैंने बाद में डाल दिया, ठीक है। ये पीडीएफ का लिंक आपको हर क्लास के नीचे मिलता है, तो ये डाउनलोड कर लो, आपको पता लग जाएगा किस डेट को क्या होने वाला है। हम तो पूरा प्लान्ड तरीके से चल रहे हैं सब कुछ, ठीक है, हम तो पूरा प्लान्ड तरीके से चल रहे हैं ना सब कुछ। तो ये चीज़ अच्छे से देख लो शेड्यूल को एक बार, आपको पता लग जाएगा कब क्या होगा, ठीक है। तो आप लोग सभी लोग अच्छे से तैयारी करो। कल आपकी जो क्लास होगी वो पाँच बजे ही होगी, फाइव पी एम पर ही होगी कल क्लास, ठीक है, पाँच बजे ही होगी कल क्लास, है ना। तो कल पाँच बजे मिलते हैं। उम्मीद करता हूँ syllogism, inequality, coded inequality, reverse syllogism सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कल हमारे मैथ्स के सेशन स्टार्ट हो जाएंगे, अब दो तीन मैथ्स के सेशन होंगे, रीजनिंग एक बार रुक जाएगी, रीजनिंग की आप प्रैक्टिस प्रैक्टिस करते रहो। अब मैं मैथ्स पढ़ाऊंगा, क्योंकि एक सब्जेक्ट पढ़ाता तो तुम लोग चिल्लाते सबके सब, सर मैथ्स कब पढ़ाओगे, मैथ्स कब पढ़ाओगे, मैथ्स कब पढ़ाओगे, तो फिर मैंने मिक्स ही कर लिया, ठीक है। चलो, और तीन घंटे से कम के सेशन में फिर मज़ा नहीं आता, तो कभी जैसे आज जैसे जल्दी ख़त्म हो गया तो दो घंटे में कर लिया अपन ने, कभी तीन घंटे करेंगे, कभी दो घंटे करेंगे, जैसे जैसे अपना टॉपिक होता जाए, किसी दिन नहीं होगा तो पाँच घंटे भी करेंगे, ठीक है। चलो, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और भी बहुत सारी चीज़ें मैं लेके आ रहा हूँ आप सब लोगों के लिए, थोड़ा सा वेट कीजिए, थोड़ा सा सब्र कीजिए, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया, bye bye, take care, good night.